जो कल का हमारा जो पेपर था, तो हमने अगर बात करें मॉक पेपर की बात करें तो मॉक पेपर आपका फर्स्ट ही था कल, ठीक है। और अगर इस मॉक मॉक पेपर बात करें तो इस मॉक मॉक पेपर में जो पेपर फर्स्ट होगा आपका, उस पेपर फर्स्ट के बिल्कुल डिटो पैटर्न पे इस पेपर को मैंने डिजाइन किया था। इसका मतलब है कि मान के चलो कि ये जो आपका पेपर था, इस पेपर के अंदर मैंने जो इसको डिजाइन किया था इस पेपर को, तो यहाँ पे मैंने जो क्वेश्चन मतलब आपके लिए जो क्वेश्चन दिए थे, तो टोटल आपके इस पेपर में कितने क्वेश्चन थे? हंड्रेड क्वेश्चन थे। जो आपका एक्चुअल में जो आपका क्या रहने वाला है, अभी जो आपका आगे आने वाला जो पेपर होगा आपका प्रोग्रामर का, उसमें आपके हंड्रेड क्वेश्चन होंगे। और मान के चलो कि आपके जैसे नॉन टेक का पार्ट है, तो भाई पहले तो आपके बीस क्वेश्चन आते थे एक सौ बीस में नॉन टेक के, तो ठीक है, अब भी हम मान के चल रहे हैं, एक टाइप से मान के चल रहे हैं कि एट्टी क्वेश्चन आपके किसके, एट्टी क्वेश्चन किसके आपके टेक्निकल के, तो सेम आपके एट्टी क्वेश्चन किसके थे, टेक के थे। और एट्टी क्वेश्चन जो टेक के थे इसको मैंने दो पार्ट डिवाइड किया था, और इसको पार्ट क्या किया था, फोर्टी क्वेश्चन किसके थे, फोर्टी क्वेश्चन किसके थे, कंप्यूटर नेटवर्क के थे, और फोर्टी क्वेश्चन किसके थे इसमें से, डीबीएमएस में थे, ठीक है। फोर्टी क्वेश्चन किसके थे, डीबीएमएस के थे, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट अगर पार्ट करूँ तो यहाँ पे हमने ट्वेंटी क्वेश्चन ना, ट्वेंटी क्वेश्चन यहाँ पे हमने किसके दिए थे, नॉन टेक के दिए थे, ठीक है। तो आपके सामने ट्वेंटी क्वेश्चन किसके थे, नॉन टेक के थे। अब पॉइंट ये कि जब टेक्निकल क्वेश्चन आपके 80 है और नॉन टेक क्वेश्चन आपके 20 है, तो हम मान के चल रहे हैं कि आपका जो मेन एग्जाम होगा तो इसी के बेस पे पैटर्न आपका रहने वाला है, ठीक है। तो ये जो आपका पर्टिकुलर पेपर जो कल की क्लास में या कल हमने कंडक्ट करवाया था, तो ऑफलाइन और ऑनलाइन जिन्होंने भी पेपर दिया है, ठीक है, तो मैं आपको बता देता हूँ कि अगर सेम पेपर डिटो पेपर अगर आपके एग्जाम में आता है, तो जिस स्टूडेंट के जनरल कैटेगरी में, देखो मैं जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूँ, उसके अलावा फिर सभी कैटेगरी कट ऑफ बात करूंगा। अगर किसी स्टूडेंट के जनरल कैटेगरी में 55 से 60% नंबर आ रहे हैं, है ना, नेगेटिव हटाने के बाद, नेगेटिव हटाने के बाद अगर किसी के 55 से 60% नंबर आ रहे हैं तो ये पेपर आपका क्वालिफाइड है, ठीक है। इस पेपर में आप फाइनली क्वालिफाइड कर जाओगे, जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो ऐसे कितने स्टूडेंट हैं जिसके 55 से 60% आ रहे हैं? आंसर आप नहीं देखे अभी तक, आंसर की बाहर लगा दी जाएगी। आपकी जो स्टूडेंट ने पेपर दिया था उनका टेस्ट पेपर आज सॉल्यूशन मतलब उनको उनका रिजल्ट बता दिया जाएगा, ठीक है। ऑनलाइन वाले स्टूडेंट तो है कि वो तुरंत उनका रिजल्ट जनरेट हो ही जाता है। अभी ऑनलाइन वाले स्टूडेंट के लिए भी हम टेस्ट जो आगे करवाएंगे उसमें थोड़ा सा चेंज करवाएंगे, और कुछ चेंज क्या चीज़ करवाएंगे कि आप जब हम लाइव करेंगे टेस्ट को आप उसी टाइम स्टार्ट कर सकते हो और फिक्स दो घंटे बाद में टेस्ट एंड हो जाएगा। तो उसी ड्यूरेशन में जो स्टूडेंट टेस्ट देंगे, उस ड्यूरेशन में जो स्टूडेंट टेस्ट देंगे उनका हम रिजल्ट अलग जनरेट करेंगे, और उसके बाद अगर कोई टेस्ट देता है तो उनका रिजल्ट फिर अलग जनरेट होता रहेगा, जिससे क्या होगा ऑनलाइन वाले स्टूडेंट का भी डेटा हम प्रॉपरली फिल्टर कर पाएंगे। तो ऑनलाइन वाले स्टूडेंट का अगली बार आपको ध्यान रखना है कि आपको एग्जैक्टली अगर दो पी एम पे टेस्ट स्टार्ट होगा तो आपका भी एग्जैक्टली दो पी एम पे स्टार्ट होगा, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड में। और एग्जैक्टली फोर पी एम ऑनलाइन वालों का ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि ऑनलाइन में क्या अलग से ऑप्शन ई नहीं भरना पड़ेगा। ऑफलाइन वालों को ऑप्शन क्या था, ऑप्शन ई भी था, ठीक है। और आपको शुरू से ही मैं बता रहा हूँ कि ऑफलाइन वाले स्टूडेंट को जो ओएमआर शीट दी गई थी, उस ओएमआर शीट के अंदर आपको ऑप्शन ई फिल करना कंपलसरी था अगर आप किसी भी ऑप्शन को फिल नहीं करते हो। अगर आपने 10% से ज़्यादा, है ना, 10% ज़्यादा अगर आपने ऑप्शन ई आपने छोड़ दिए तो हम आपकी ओएमआर शीट को चेक नहीं, चेक तो क्या करेगा सॉफ्टवेयर, क्या करेगा आपकी ओएमआर शीट को रिजेक्ट करेगा। और सेम कहानी किसमें होती है, मेन एग्जाम में होती है, ठीक है। तो डिटो आपका आरपीएससी जो प्रोग्रामर आपका एग्जाम होगा वो आपका ऑफलाइन मोड में होगा और उसमें आपका option A B C D E पांच ऑप्शन आएंगे। ऑप्शन ई जो होता है वो होता है अनअटेम्प्ट, आपने अगर क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं किया तो ऑप्शन ई आपको फिल करना होता है, ठीक है। तो आप ओएमआर शीट में आपको 10 मिनट एक्स्ट्रा इसीलिए दी गई थी, कल भी आपको 10 मिनट एक्स्ट्रा दी गई थी कि अगर आपने कोई भी क्वेश्चन जिसको आपने ए बी सी डी में से फिल नहीं किया तो उसमें ऑप्शन ई को फिल कर लीजिए, ठीक है। तो हमने 10 मिनट एक्स्ट्रा दी थी। अच्छा, अभी मैंने बात की कि भी आपके अगर 55 से 60% आ रहे हैं जनरल कैटेगरी में तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अदर कैटेगरी की बात करें तो आप 5-5% कम कर सकते हो। और जैसे एस सी एस टी की बात करें तो मान के चलिए 45 से 50 की, 50 जो जिसके नंबर आ रहे हैं उसमें इस पेपर में सिलेक्शन है, ठीक है। तो कितने स्टूडेंट ऐसे हैं जिस, जिन्होंने इस पेपर को क्वालिफाइड किया? ईमानदारी से बताओ, ऑफलाइन वाले कितने स्टूडेंट हैं, ऑनलाइन वाले बताओ भाई। अच्छा, अब आप अपने आप को चेक कर लो। अब आप चेक करने का मतलब है कि आज पेपर सॉल्यूशन हो जाएगा तो साथ के साथ आप सॉल्यूशन देखते रहना, और सॉल्यूशन देखते हुए आपको करना क्या है कि आपको अपने आंसर को चेक कर लेना है, आपने क्या आंसर फिल किया है, बाकी रिजल्ट तो आ ही जाएगा, ठीक है। और चेक करने के बाद में आप लास्ट में मुझे रिजल्ट बताओगे कि आपका रिजल्ट क्या है। अगर आप इस कैटेगरी में, मतलब आप इस पर्टिकुलर मार्क्स के बीच में अगर बिलोंग करते हो तो हाँ 100% आपका सिलेक्शन हो जाएगा इस पेपर के अकॉर्डिंग। तो आपको मैं आपको नेगेटिव मार्किंग अप्लाई करना है, 1/3 आपकी नेगेटिव मार्किंग है। अच्छा, सेकंड मैं आपको बता देता हूँ कि मैं आपको हर टाइप के पेपर कंडक्ट करवाऊंगा। इसका मतलब है इजी लेवल का पेपर भी करवाऊंगा बीच में, फिर मॉडरेट लेवल पर चलेंगे, फिर हाई लेवल, टफ से टफ लेवल पेपर कंडक्ट करवाऊंगा। और उसके अकॉर्डिंग मैं आपको ये भी बताता रहूंगा कि इस पेपर में आपको मिनिमम इतने परसेंट स्कोर कवर करना है, ठीक है। आपके अकॉर्डिंग ये पेपर किस लेवल का था? ये हाई लेवल का था? नहीं, ये पेपर हम बात करते हैं कि मॉडरेट लेवल का ही था। तो हाई लेवल का पेपर तो आपकी हवाई नहीं लगने दूंगा आपको, हाई लेवल पेपर में तो आपको हवाई नहीं लगने दूंगा, ये फैक्ट है, ठीक है। अच्छा, ये मैं चीज़ आपको शुरू से कहता आया हूँ कि अभी से, अभी से मेरा जो पढ़ाने का पैटर्न होता है ना वो बिल्कुल अलग होता है, बिल्कुल यूनिक लेवल पढ़ाता हूँ। आप जैसे देख पा रहे होंगे कि आपके अराउंड थर्टी परसेंट क्वेश्चन आपको डायरेक्टली नोट से मिले होंगे, ठीक है। सेवेंटी परसेंट क्वेश्चन मैं हमेशा ही घुमा के दूंगा, ठीक है, और शुरू से ही आपकी हैबिट डालूंगा कि सेवेंटी परसेंट क्वेश्चन आपके घुम घुमा के आएंगे। इसलिए होगा क्या, इससे बेनिफिट क्या मिलेगा कि आप मैक्सिमम से मैक्सिमम कंसेप्चुअल चीज़ों को ज़्यादा फोकस करोगे अब, ठीक है। तो आज का पेपर सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं और फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। एक बार पेपर सॉल्यूशन देख लो, उसके बाद आपके हर एक डाउट, जो भी आपके मन में डाउट है, सारे के सारे डाउट को हम सोल्व करेंगे और उसके अकॉर्डिंग आपको जो डाउट है हम आप पूछ भी सकते हो। ऑनलाइन वाले स्टूडेंट भी अपने डाउट है पोस्ट करते रहना, क्योंकि पेपर सॉल्यूशन जो है वो आपके जो आपका एक नॉन लाइव बैच है, रिकॉर्डेड बैच है, उसमें भी जाता है, ठीक है। तो रिकॉर्डेड बैच वाले स्टूडेंट जो जुड़े हुए हैं वो अपने डाउट पूछ लिया करो इस टाइम पे, अच्छा मौका है आपको डाउट पूछने का। टफ पेपर नहीं था, मॉडरेट पेपर मान रहा हूँ मैं इसको, क्योंकि आप प्रोग्रामर तैयारी कर रहे हो, ठीक है। तो थोड़ा सा आप अपने आप को समझो कि आप प्रोग्रामर की तैयारी कर रहे हो, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहे हैं भाई, जिन स्टूडेंट के पास पेपर नहीं है वो मुंह पाड़ते रहो, ठीक है, क्योंकि पेपर दूंगा अब नहीं आपको। फैक्ट देखो, सीधी सी बात है, पेपर आपने नहीं दिया कल तो अब मिलेगा अब नहीं, ठीक है। ऐसा ऐसा क्या आपदा आ गई थी पेपर देने नहीं आए? अच्छा, कुछ स्टूडेंट ऐसे जो पेपर देने नहीं आए क्लास लेने आए। सोचना मत कि पेपर अगर देने नहीं आओगे क्लास में कुछ नहीं दूंगा, कोई मतलब नहीं है। पेपर देने का मतलब है पेपर देना ही है, ठीक है। एक बार इनको पेपर डिस्ट्रीब्यूट कर दो भैया आज तो, अब इनकी क्या ही है, मेरे से बड़े तो बैठे हैं यहाँ पे, थोड़ी तो। अंशुमन सर इनको पेपर डिस्ट्रीब्यूट करवा दो, जिन बच्चों ने कल पेपर नहीं दिया उनको दे दो पेपर, ठीक है। और आगे से थोड़ा सा थोड़ा सा शर्म लिहाज करके अगर आगे से पेपर नहीं दोगे तो बार बार ऐसे नहीं करूंगा, ठीक है। देखो साथ के साथ क्वेश्चन आप पढ़ते रहो। पहला क्वेश्चन क्या कर रहा है, suppose that stop and stop and wait protocol है, स्टॉप एंड वेट जो प्रोटोकॉल है उसकी बात कर रहे हैं। Suppose that stop and wait protocol is use on a link with a bit rate of 64 kilo bit per second, ठीक है। तो यहाँ पे हर एक चीज को आपको समझते हुए चलना है कि यहाँ पे आपको क्या दे रखी है, बिट रेट देनी है, ठीक है। बिट रेट क्या होती है भाई, बिट रेट को मैं कह सकता हूँ कि यहाँ पे जो आपको बिट रेट दे रखी है, इसका मतलब कह रहा हूँ कि आपको ट्रांसमिशन रेट दे रखी है कि हम कितनी स्पीड से ट्रांसमिट कर सकते हैं, ठीक है। तो देखो हर चीज़ आप नोट डाउन करने रहे हो, तो यहाँ पे मैं कह रहा हूँ कि आपको दे रखा है, सबसे पहले दे रखा है कि बिट रेट दे रखी है, ठीक है। हर एक पॉइंट को समझते हुए चलना। अच्छा, बिट रेट कितनी दे रखी है, sixty four, sixty four K B P S. तो मैं कह रहा हूँ आपकी बिट रेट कितनी है, सिक्सटी फोर के बी पी एस है। अच्छा देखो, मैं हर एक ध्यान रखना, मैं यहाँ पे क्वेश्चन सोल्व करते समय जितना भी आपका पार्ट है सब पार्ट को मैं सेम यूनिट में कंसिडर करते हुए शुरू से चल रहा हूँ, ठीक है, जिससे आपका क्वेश्चन का फास्ट सोल्व होगा। तो मेरे जो स्टाइल है उसी से आपको सोल्व करना है। तो मैंने क्या किया कि यहाँ पे हर एक पार्ट को सेम यूनिट में कंसिडर करने के लिए मैंने क्या किया, इसको लिख दिया सिक्सटी फोर इंटू टेन की पावर थ्री क्या बिट्स पर सेकंड, ठीक है, लिख सकता हूँ, ठीक है। तो हमारे पास बिट रेट दे रखी है, इसका मतलब हमारे पास ट्रांसमिशन स्पीड दे रखी है। क्या दे रखी है? ट्रांसमिशन स्पीड दे रखी है। अच्छा, उसके बाद दे रखा है ट्वेंटी मिली सेकेंड प्रोपगेशन डिले। तो देना आपको प्रोपगेशन डिले क्या दे रखा है? डायरेक्ट दे रखा है। प्रोपगेशन डिले क्या दे रखा है? डायरेक्ट दे रखा है। अच्छा, इसका मतलब क्या दे रखा है यहाँ पे? क्या दे रखा है? पीटी, पीटी दे रखा है ना, कितना दे रखा है पीटी? ट्वेंटी मिली सेकेंड। अब मिली देखो ना, या मैं कह रहा हूँ ट्वेंटी मिली सेकेंड, ट्वेंटी मिली सेकेंड दे रखा है। तो ट्वेंटी मिली सेकेंड को मैं क्या लिख सकता हूँ? ओ मार्कशीट भी दे दो इनको कि अगर इनकी, इनको साथ में ओएमआर शीट दे दो, अगर इनकी अंतरात्मा जाग जाएगी तो ये सोल्व कर लेंगे घर पे जाके ना। ट्वेंटी मिली सेकेंड, तो यहाँ पे मैं कह रहा हूँ कि आपके ट्वेंटी मिली सेकेंड क्या दे रखी है? प्रोपगेशन डिले दे रखी है, हम कह सकते हैं प्रोपगेशन टाइम दे रखा है, ठीक है। तो प्रोपगेशन डिले टाइम एक ही चीज है, तो इसमें कोई आप कंफ्यूज मत होना। इसमें कह रहा हूँ प्रोपगेशन डिले या प्रोपगेशन टाइम, ठीक है। अच्छा, ट्वेंटी मिली सेकेंड में ऐसे लिख सकता हूँ ट्वेंटी इंटू टेन की पावर क्या, माइनस थ्री, है ना, ट्वेंटी इंटू टेन पर माइनस थ्री क्या, सेकेंड, ठीक है। तो मैंने लिख दिया यहाँ पे ट्वेंटी इंटू टेन पर माइनस थ्री। इसका मतलब है कि क्वेश्चन को मैंने यहाँ से आगे पढ़ा, तो मैं कह रहा हूँ कि यहाँ पे प्रोपगेशन डिले आपको दे रखा है। Assume that the transmission time for, assume that the transmission time for the acknowledgement, acknowledgement and processing time at the node are negligible, ठीक है। सीधी सी बात, हम वैसे भी नेग्लिजिबल करते हैं। तो आपका ट्रांसमिशन टाइम होता है एक्नॉलेजमेंट का, हम उसको नेग्लेक्ट ही करके चलते हैं क्योंकि वो बहुत छोटा होता है, ठीक है। और ये खुद ही कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है, उसको नेग्लेक्ट करना है। उसके बाद कह रहे हैं then the minimum frame size, ये कह रहे हैं कि आपको काउंट क्या करनी है, आपको मिनिमम फ्रेम साइज काउंट करनी है। Then the minimum frame size in byte, then ना मिनिमम फ्रेम साइज किसमें काउंट करनी है, बाइट में करनी है। तो पहली बात मैंने सबको यहाँ पे बिट्स में ले लिया, तो कोई दिक्कत नहीं, बिट्स में रिजल्ट आएगा। तो बिट्स को बाइट, बाइट में कैसे कन्वर्ट करते हैं, क्या करेंगे, आठ से भाग दे देंगे तो आपका बाइट में कन्वर्ट हो जाएगा। अच्छा, उस पर कह रहा है achieve at link utilization of at least fifty percent. तो फिफ्टी परसेंट क्या दे रखा है भैया आपको, फिफ्टी परसेंट क्या दे रखा है, इफिशियंसी। तो ना यहाँ पे आपको क्वेश्चन के अंदर जो एफिशिएंसी दे रखी है, जो क्वेश्चन के अंदर एफिशिएंसी दे रखी है वो दे रखी है कम से कम आप कितनी होनी चाहिए, फिफ्टी परसेंट आपको एफिशिएंसी होनी चाहिए, ठीक है। बहुत ईजी सा क्वेश्चन था, जस्ट इतना सा करना था कि आपको इस क्वेश्चन को फॉर्मूला में पुट करना था। अगर फॉर्मूला में वैल्यू पुट करते हो तो डायरेक्टली इसका आंसर आ रहा था। अब देखो यहाँ पे स्टॉप एंड वेट आरक्यू जब भी बात करते हैं तो स्टॉप एंड वेट आरक्यू की इफिशियंसी निकालने के लिए मैं कह रहा हूँ कि स्टॉप एंड वेट आरक्यू की इफिशियंसी हम कैसे निकाल सकते हैं, हम करें transmission time, transmission time plus transmission time divide by transmission time plus two into.
Propagation time, propagation time direct लिख दो यार, क्या फर्क, सीधी सी बात जो दे रखा है उसके अकॉर्डिंग चलो ना। तो मैं कह रहा हूँ कि यहाँ पे हम इफिशियंसी निकाल सकते हैं। इफिशियंसी निकालने का फॉर्मूला होता है ट्रांसमिशन टाइम, और ट्रांसमिशन टाइम को डिवाइड कर रखा है transmission time plus two into PT. ये इफिशियंसी का फॉर्मूला है। अब आपको क्या करना है, जस्ट वैल्यू पुट करनी है। क्या करना है, जस्ट वैल्यू पुट करनी है। अच्छा, अब जब वैल्यू पुट कर रहे हो तो वैल्यू पुट करते समय आपको ध्यान रखना है कि जो ट्रांसमिशन टाइम है वो आपको डायरेक्टली नहीं दे रखा, डायरेक्टली नहीं दे रखा। तो ट्रांसमिशन टाइम होता क्या है भाई? अच्छा, अब इसके अंदर देखो, इसके अंदर वैल्यू पुट कर रहा हूँ, अब वैल्यू पुट कर रहा हूँ तो इफिशियंसी आपको दे रखी है फिफ्टी परसेंट, तो फिफ्टी परसेंट को मैं ऐसे लिख सकता हूँ वन बाई टू, है ना, फिफ्टी परसेंट मैं ऐसे लिखता हूँ वन बाई टू। ट्रांसमिट टाइम नहीं दे रखा, निकालना है तो बताऊंगा आपको। अब देखो मैं कह रहा हूँ कि यहाँ पे आपको इफिशियंसी दे रखी है वन बाई टू, इफिशियंसी आपकी ग्रेटर देन इक्वल टू क्या होनी चाहिए, ग्रेटर देन इक्वल टू इसकी होनी चाहिए, इसका मतलब ये आपको फॉर्मूला है। अच्छा, ट्रांसमिशन टाइम क्या होता है भाई, ट्रांसमिशन टाइम क्या होती है, frame size, frame size upon bandwidth, है ना, फ्रेम साइज अपॉन बैंडविड्थ, ठीक है। अच्छा, उसके बाद में ट्रांसमिशन टाइम क्या होता है, frame size upon bandwidth, frame size upon bandwidth plus two into two into PT. अब पीटी की वैल्यू आपको डायरेक्ट दे रखी है, पीटी दे रखा है। देखो पीटी क्या लिखूंगा मैं, ट्वेंटी इंटू टेन की पावर क्या, माइनस थ्री, ट्वेंटी इंटू टेन की पावर क्या माइनस थ्री। अच्छा, उसके बाद आपको बिग की वैल्यू दे रखी है, देखो बिग की वैल्यू दे रखी है, बिट रेट, बिग की वैल्यू आपको दे रखी है, बैंडविड्थ आपको दे रखी है, ठीक है ना। बिट रेट मतलब क्या होता है, बस सीधी सी बात बैंडविड्थ दे रखी है आपको, ठीक है। तो बैंडविड्थ भी आपको दे रखी है। अच्छा, बैंडविड्थ आपको दे रखी है, तो मैं कह रहा हूँ कि आपको यहाँ पे बैंडविड्थ आपको गिवन है, और बैंडविड्थ आपको जो गिवन है उसको हमने सेम यूनिट में ले लिया, किसके, प्रोपगेशन डिले की सेम यूनिट में ले लिया। तो ये जो फॉर्मूला है इसको मैं अगली स्लाइड में लिख देता हूँ, क्योंकि यहाँ पे इसमें सोल्व नहीं होगा, तो मैं नेक्स्ट स्लाइड में लिख देता हूँ इसको। देखो फॉर्मूला यहाँ पे क्या आ रहा है, मतलब वैल्यू पुट करने के बाद क्या आ रहा है कि इसको इक्वल टू ले लो, ठीक है, क्योंकि लेस देन इक्वल टू मतलब लास्ट में हमें इक्वल टू ही करना है। अच्छा, हमने क्या किया, फ्रेम साइज डिवाइड बाई क्या, बैंडविड्थ। अच्छा, उसको कैसे डिवाइड किया, फ्रेम साइज डिवाइड बाई क्या, बैंडविड्थ प्लस टू इंटू क्या, ट्वेंटी इंटू क्या, टेन की पावर माइनस थ्री। मैंने सेम सेम डिटो फॉर्मूला को मैंने सेम ही लिया है, ठीक है, इसमें मैंने कोई चेंज नहीं किया है। एक बार आराम से समझ लो, फिर नोट डाउन कर लेना। मैं पहले समझा देता हूँ क्योंकि बात यह कि समझना इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन तो बहुत मिल जाएंगे आपको। देखो अब यहाँ पे हमें फ्रेम साइज तो कैलकुलेट ही करवा रहा है, क्योंकि क्वेश्चन अगर आप रीड आउट करोगे, आप क्वेश्चन रीड करोगे तो आपसे पूछेगा मिनिमम फ्रेम साइज, इसका मतलब फ्रेम साइज तो आपको निकालनी ही है, तो फ्रेम साइज तो आपसे कैलकुलेट करवा रहा है। तो यहाँ पे भाई एफ की वैल्यू तो आपको निकालनी है, एफ की वैल्यू हमें नहीं पता, हाँ बिग की वैल्यू हमें पता है। बिग की वैल्यू क्या है भाई, बिग की वैल्यू क्या है, देखो बिग की वैल्यू हमें पता है चौसठ के बी पी एस है, तो बिग की वैल्यू पुट कर दीजिए। अब मैं जब बिग की वैल्यू पुट करता हूँ, है ना, जब बिग की वैल्यू हम पुट करते हैं तो एफ की वैल्यू हमें नहीं पता है, तो एफ डिवाइड बाई क्या, सिक्सटी फोर इंटू टेन की पावर थ्री, सिक्सटी फोर टेन की पावर थ्री। अच्छा इसके बाद मैं कह रहा हूँ divide by F, F divide by क्या, sixty four, sixty four one by two है ना, वन बाई टू तो अगर रहेगा, one by two equal to sixty four, और मैं कह रहा हूँ इंटू टेन की पावर क्या थ्री, अच्छा plus two, plus two into twenty into ten की पावर क्या माइनस थ्री। अच्छा क्या इस क्वेश्चन के अंदर, क्या इस क्वेश्चन के अंदर मैं टेन की पावर, टेन की पावर ये थ्री, इसको, इसको, इसको कैंसिल कर सकता हूँ? देखो मैं तो स्टेप बाय स्टेप ही सॉल्व करवाऊंगा, निश्चिंत रहो, लेकिन आगे से आपको क्या शॉर्टकट कैसे करना है वो बताऊंगा आपको। इसका रीजन बताता हूँ कैंसिल कैसे होता है ये चीजें। अच्छा इसको कैंसिल हम कैसे करेंगे इसका रीजन बता देता हूँ आपको। देखो टेन की पावर माइनस थ्री है, ये हम मान के चल रहे हैं कि ऊपर और नीचे दोनों में कॉमन है, है ना। अब अगर आपने मैथ अच्छे से पढ़ी होगी तो ये चीज़ आपको बहुत ईजी लगेगी, और जिन बच्चों की मैथ कमजोर है तो स्टेप बाय स्टेप कर लो, कोई दिक्कत नहीं, स्टेप बाय स्टेप कर लो, एक ही बात है। तो स्टेप बाय स्टेप करने के लिए क्या करेंगे, one by two equal to, देखो मैं ऐसे लिख सकता हूँ इसको, इसको टेन की पावर थ्री को ऊपर ले जा सकता हूँ, ले जा सकता हूँ, तो मैं ऐसे लिखता हूँ F, F divide by sixty four multiply ten की पावर माइनस, लिख सकता हूँ ना। टेन की पावर थ्री पॉजिटिव में थी, ऊपर गई क्या हो गई, नेगेटिव में हो गई, ठीक है। अच्छा उसके बाद मैं कह रहा हूँ कि यहाँ पे मैं कह रहा हूँ एफ डिवाइड बाई क्या सिक्सटी फोर, एफ डिवाइड बाई क्या सिक्सटी फोर। अच्छा इसको मैं लिख देता हूँ टेन की पावर क्या minus three plus two into twenty into ten की पावर क्या माइनस थ्री। अब देखो टेन की पावर माइनस थ्री नीचे मैं कॉमन ले सकता हूँ, ले सकता हूँ कॉमन, कोई दिक्कत? तो देखो यहाँ मैंने क्या किया, one by two, one by two F divide by क्या सिक्सटी फोर मल्टीप्लाई टेन की पावर माइनस थ्री, और मैं नीचे क्या किया कि टेन की पावर माइनस थ्री को मैंने क्या ले लिया, कॉमन ले लिया, और टेन की पावर जो माइनस थ्री कॉमन लेता हूँ तो यहाँ पे क्या बच जाता है F by sixty four, F by sixty four plus यहाँ पे क्या हो जाता है फोर्टी प्लस फोर्टी। क्या मतलब कहना क्या चाह रहे हो उससे? अरे ये तो ठीक है, हाँ मैं समझ गया, तो आपकी बात सही है कि ये जो ब्रैकेट यहाँ पे लगा यहाँ पे, तो उस, अरे मेरे को कैंसिल करना है मेरे भाई, कैंसिल करना है, तो कोई नहीं, एक ब्रैकेट ऊपर नीचे हो गया तो मतलब अब तुम चाहते हो ब्रैकेट में ऐसे ऊपर नीचे करता रहूँ। सॉल्यूशन समझ लो कि मैं करना क्या चाह रहा हूँ। मैंने कहा टेन की पावर माइनस थ्री, यहाँ पे मैथ नहीं पढ़ाने बैठूंगा, और अब अब तो मैं चलो कि स्टेप बाय स्टेप सोल्व कर दिया, आगे तो क्या करूंगा डायरेक्ट कटूंगा, इसको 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 ऐसे काटूंगा, ठीक है, आगे तो शॉर्टकट से काटूंगा क्योंकि बात है कि चीज़ वही है। मुझे करना क्या था, टेन की पावर माइनस थ्री कैंसिल करनी थी। हाँ बिल्कुल कैंसिल हो रहा है, मैं यहाँ भी कर देता तो कैंसिल हो रहा है। अब समझ में आ गया, कैंसिल हो सकता है ना। अच्छा उस पर इक्वेशन क्या बच गई, देखो इसको ही मैं लिख रहा हूँ, इसको वापस लिख रहा हूँ मैं। अच्छा इसके बाद क्या लिख रहा हूँ मैं, one by two, one by two equal to F by F divide by sixty four, और यहाँ मैं क्या लिख रहा हूँ, F divide by sixty four plus क्या, अच्छा क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर ले, कैसे करें, इसको इसके साथ, इसको इसके साथ, अच्छा इसको इसके साथ करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखो मैं ये स्टेप बाय स्टेप चल रहा हूँ, आगे चल रहा हूँ इसमें, है ना, कलर चेंज कर लेता हूँ, कंफ्यूज मत होना। तो मैं कह रहा हूँ देखो इसको आगे ऊपर ले जा रहा हूँ, तो मैं कह रहा हूँ यहाँ पे एफ डिवाइड बाई क्या सिक्सटी फोर प्लस क्या प्लस फोर्टी इक्वल टू क्या, इसको इससे क्या, तो two F, two F divide by क्या सिक्सटी फोर, कर सकता हूँ, कोई दिक्कत। अच्छा अब मेरे पास बोर्ड में जगह कम है तो इसको डायरेक्ट लिख देता हूँ। तो देखो सिक्सटी फोर कॉमन ले रहा हूँ नीचे, सिक्सटी फोर कॉमन ले रहा हूँ तो ऊपर क्या करूँगा, इसकी इसके ऊपर क्या करूँगा, देखो सिक्सटी फोर में कॉमन ले रहा हूँ तो ऊपर क्या करूँगा मैं, F plus sixty four multiply forty divide by sixty four, और इसको मैं नहीं लिख रहा डायरेक्ट, इसका मतलब है दोनों सिक्सटी फोर में काट दूंगा, ठीक है, इक्वल टू टू एफ। अरे नीचे सिक्सटी फोर गायब मैंने इसलिए कर दिया, दोनों के नीचे सिक्सटी फोर था, दोनों के नीचे सिक्सटी फोर था, मैंने गायब कर दिया, ठीक है, काट दिया। अच्छा गायब कर दो। अब इसको सोल्व कर लो, आपकी इक्वेशन जो आएगी इसको सोल्व कर लीजिए। एफ, इस एफ को उस साइड ट्रांसफर कर दो, ठीक है, तो ये एफ क्या जाएगा, ओनली एफ हो जाएगा। तो मैं कह सकता हूँ इस एफ को अगर मैं यहाँ पे लेके जाऊंगा तो क्या हो जाएगा, एफ इक्वल टू क्या हो जाएगा, चौंसठ मल्टीप्लाई क्या चालीस, कितना हो जाएगा, देखो छः चौक चौबीस और टू फाइव सिक्स जीरो, तो मैं कह रहा हूँ यहाँ पे कितना आ जाएगा टू फाइव सिक्स जीरो, लेकिन ये बिट्स पर सेकंड, ये बिट्स में आ रहा है, है ना, ये रिजल्ट किस में आ रहा है, बिट्स में आ रहा है। और किस पूछा किस में है, ये रिजल्ट किस में आ रहा है, बिट्स में आ रहा है, पूछा किस में है, बाइट में पूछा है। बस ये आपको थोड़ा ध्यान रखना है। तो अगर मैं इसको बाइट में चेंज करूंगा, अगर मैं बाइट में चेंज करूंगा तो पच्चीस सौ साठ डिवाइड बाई क्या एट, कितना आ जाएगा भाई तीन, और कितना हो जाएगा तीन सौ बीस बाइट, तीन सौ बीस बाइट। तो फ्रेम साइज कितनी हो जाएगी तीन सौ बीस बाइट, फ्रेम साइज कितनी हो जाएगी तीन सौ बीस बाइट। कितने स्टूडेंट का सही हुआ है ईमानदार से बताओ, हाउ मेनी स्टूडेंट परफेक्टली, मतलब पूरा तीन सौ बीस बाइट पड़ा, एक दो तीन चार पाँच, ओके ठीक है। एक बार सॉल्यूशन लिख लीजिए, जिन स्टूडेंट का सही नहीं, नहीं हुआ जल्दी से फास्ट एक बार सॉल्यूशन लिखो।
देखो यहाँ पे एक चीज़ आपको मैं अब भी कह देता हूँ कि है ना, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है यार, वो क्लासरूम के अंदर मैं आपको बोल देता हूँ, आप है ना टेस्ट देने आओ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आपके दस भी नंबर आएंगे तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, लेकिन आपको टेस्ट सारे देने हैं, है ना। जो सबसे ज़्यादा बेइज्जती करवाएगा उसका सबसे सबसे जल्दी सिलेक्शन होगा। अब देख लो आप, हर एक टेस्ट दो, ठीक। और ये कभी मत सोचो मेरा तो यार सिलेबस नहीं हुआ टेस्ट नहीं देना, नहीं, कोई दिक्कत नहीं, जितना हुआ उतने टेस्ट दो, क्योंकि टेस्ट देने के बाद में आपके अंदर जो कॉन्फिडेंस आएगा और टेस्ट देने के बाद में आपको पढ़ने में जो मजा आएगा ना, वो अलग लेवल का आएगा। टेस्ट देने के बाद में होता क्या है कि हमारा जो अचीवमेंट है ना, वो सच में झलक के आता है कि हाँ हमने ये चीज़ की है, इसका मतलब हमने यहाँ पे सिली मिस्टेक की है और इस सिली मिस्टेक को मैं ऐसे दूर करूंगा, ठीक है। भाई न्यूमेरिकल क्वेश्चन नहीं बन रहे, इसका मतलब कहीं ना कहीं आपके कॉन्सेप्ट आपने अच्छे से स्टडी नहीं किए। देखो न्यूमेरिकल क्वेश्चन नहीं बनने के पीछे दो ही रीजन होते हैं, मैं साफ कह देता हूं कि न्यूमेरिकल क्वेश्चन नहीं बनने के पीछे दो ही रीजन होते हैं, और उस दो रीजन की बात करें तो उसका फर्स्ट मेन रीजन है कि आप अपने कॉन्सेप्ट को न्यूमेरिकल में इंप्लीमेंट कर ही नहीं पा रहे हो, और दूसरा आपका मैथ बहुत ज़्यादा वीक है, आप कैलकुलेशन को सोल्व नहीं कर पा रहे हो। न्यूमेरिकल क्वेश्चन नहीं बन रहे, इसका मतलब होता है कि आपके आपके दो ही रीजन हो सकते हैं कि आपकी मैथ बहुत ज़्यादा वीक है, आप उस कैलकुलेशन को कर ही नहीं पा रहे हो, और दूसरा क्या है कि आपके जो कॉन्सेप्ट हैं उसको आप इंप्लीमेंट नहीं करना जानते। कॉन्सेप्ट इंप्लीमेंट नहीं करना जानते, इसका मतलब है कि आपने जो स्टडी की है उसमें आपकी इमेज क्लियर नहीं है, ठीक है। अच्छा, ऐसे क्वेश्चन को देखो, ये तो चलो ठीक है कि मैंने एक पूरा पूरा हर स्टेप को मैंने सोल्व किया है, हर स्टेप को सोल्व किया, इसलिए ऐसे क्वेश्चन को मैं थोड़ा टाइम लगा के सोल्व कर रहा हूँ। बाकी ऐसे क्वेश्चन को सोल्व करने का मतलब है कि एक मिनट में सोल्व हो जाता है, ठीक है। क्यों सोल्व होता है? क्योंकि डायरेक्टली आपको फॉर्मूला के अंदर वैल्यू पुट करनी है, और अगर आप एक बार फॉर्मूला में वैल्यू पुट कर देते हो तो आपका पूरा पूरा क्वेश्चन वही सोल्व हो जाता है, ठीक है। ये इतनी सारी स्टेप करने की जरूरत नहीं है, इस टाइप से आप डायरेक्टली यहीं पे आप क्या कर दो, प्लस माइनस कर दो, उसी के अंदर प्लस माइनस करो। जैसे यहाँ से आपने काट दिया, फिर इसका मतलब इसको डायरेक्टली यहाँ पे इसको यहाँ मल्टीप्लाई कर देते हैं, इसको यहाँ यहाँ मल्टीप्लाई कर देते हैं, सीधा मल्टीप्लाई करके क्या करते हैं, ऊपर नीचे, मतलब यहीं पे आप उसी के अंदर आप क्या कर देते हैं, वहीं के वहीं सोल्व करके आप आंसर निकाल देते इसका, तो आसानी से हो जाता है। आगे चलो, हो गया सोल्व। पहले आप बाद में डिस्कशन करना, आप पहले अभी मेरे मेरे साथ जो भी कर रहा हूँ सॉल्यूशन उसके थ्रू चलो। जिन स्टूडेंट से मिस्टेक हुई उनको पता लगा, जिनसे मिस्टेक हुई है उनको पता लगा, क्योंकि देखो दो ही चीज सीखना, अगर आपने क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है और आपसे मिस्टेक हुई है तो अपनी मिस्टेक को समझो कि मैंने कहाँ मिस्टेक की है। और अगर आपने क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं किया है तो आप समझो कि सर ने किस कंसेप्ट को कहाँ पे कैसे अटेम्प्ट, कैसे इंप्लीमेंट किया है, ठीक है। और मैं अब भी कह रहा हूँ ये आपको, ये फैक्ट है कि जितनी शानदार टेस्ट सीरीज मैं, मैं दे रहा हूँ ना, वो टेस्ट सीरीज आपको मिलेगी नहीं, और परफेक्टली टेस्ट सीरीज दूंगा लास्ट तक। बट हाँ, जो टेस्ट सीरीज होगी वो जैसे जो स्टूडेंट ऑनलाइन वाले स्टूडेंट है वो जैसे कल से बहुत सारे फ़ोन कर रहे हैं कि सर टेस्ट सीरीज हम ऑफलाइन देने आ जाएंगे, तो हमारे जो ऑनलाइन वाले स्टूडेंट है उनको हम ऑफलाइन टेस्ट सीरीज अलाउ करेंगे, लेकिन अभी नहीं करेंगे। अभी ऑफलाइन बैच चल रहा है, अब नहीं करेंगे। ऑफलाइन ये बैच जब कंप्लीट हो जाएगा, जब कॉमन टेस्ट सीरीज आएगी तब अलाउ करेंगे। आगे देखो भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इजी सा क्वेश्चन था, which one of the following field of an IP header is not modify by a typical IP router. ये कह रहा है कि इनमें से कौन सा जो आपका इनमें से कौन सी आपकी फील्ड है जिसको आईपी, आईपी हेडर की ऐसी कौन सी फील्ड है जिसको आपके राउटर के द्वारा चेंज नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो मैंने आपको साफ साफ बताया था कि I P V four का जो हेडर पढ़ाया था, तो मैंने कहा था भाई आपका जो चेकसम होता है वो तो आपके प्रत्येक राउटर कैलकुलेट करता ही है। देखो चेकसम प्रत्येक राउटर कैलकुलेट करता है, तो चेकसम की वैल्यू चेंज होती रहती है। क्यों? क्योंकि हमारे पास टीटीएल की वैल्यू चेंज होती रहती है, तो चेकसम चेंज होता है। अच्छा सोर्स एड्रेस देखो ध्यान ना, कभी भी आपके आईपी हेडर में सोर्स एड्रेस और डेस्टिनेशन एड्रेस कभी भी चेंज नहीं होते। टाइम टू लिव क्या होता है? चेंज होता है। लेंथ, लेंथ चेंज होती है क्या? लेंथ चेंज होती है क्या? कहाँ होती है लेंथ चेंज? कहाँ होती है? फ्रेगमेंट में। ध्यान ना, फ्रेगमेंटेशन कर, करते समय लेंथ चेंज हो जाती है, ठीक है। तो आप कंफ्यूज मत हो इससे, लेंथ चेंज होती है जब फ्रेगमेंटेशन करते हैं। अब देखो सीधी सी बात है, ये जैसे क्वेश्चन है तो मैंने आपको आईपी हेडर में हर फील्ड को बहुत अच्छे से समझाया है, हर एक फील्ड को अच्छे से इंप्लीमेंट करके आपको दिखा दिया भाई। उसके बाद कॉमन सेंस आपको लगाना है, क्वेश्चन आपको सोल्व करना है, क्योंकि मेरा काम था आईपी हेडर को बहुत अच्छे से प्रॉपर्ली समझाना। और इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा आपका? सोर्स एड्रेस और डेस्टिनेशन एड्रेस कभी भी हम चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? Source address. फिर वापस से न्यूमेरिकल क्वेश्चन लो, अगला लो, क्या है भाई? Consider a C S M A C D network. यहाँ पे C S M A C D network की बात कर रहे हैं, तो कह रहा है consider a C S M A C D network that transmit data at a rate. आपका जो data rate, transmission data rate दे रखा है, वो ट्रांसमिट डेटा रेट क्या दे रखा है? Hundred M B P S, hundred M B P S दे रखा है। और यहाँ पे साथ के साथ आपको बता भी रहा है, साथ साथ आपको बता भी रहा है कि हंड्रेड एम बी पी एस है ना, वो टेन की पावर एट होता है, ठीक है, टेन की पावर एट बिट पर सेकंड होता है। तो आपको साथ साथ आप बता भी रहा है। तो यहाँ पे आपको जो ट्रांसमिशन स्पीड दे रखी है, तो इसका मतलब आपको क्या दे रखी है, क्या दे रखी है? अरे बैंडविड्थ दे रखी है आपको, क्या दे रखी है? बैंडविड्थ। अच्छा यहाँ पे हम बैंडविड्थ की बात करें तो टेन की पावर देखो हंड्रेड एम बी पी एस दे रखी है, हंड्रेड एम बी पी एस दे रखी है, और हंड्रेड एम बी पी एस को मैं कैसे लिख सकता हूँ भाई? सीधी सी बात है, अगर इसको स्टेप बाय स्टेप बताऊं तो भाई हंड्रेड तो ये रहा, हंड्रेड तो ये रहा, और एमबीपीएस को क्या लिखता हूँ, टेन की पावर क्या सिक्स, है ना, टेन की पावर क्या सिक्स, ठीक है, बीपीएस बिट्स पर सेकंड। अच्छा देखो टेन की पावर टू तो यहाँ से हो गई और टेन की पावर सिक्स यहाँ से हो गई, तो ये चीज़ है ना, ये चीज़ आप इन चीज़ों क्या करोगे, शुरू से ही आप इस चीज़ को ऐसे सीखते हुए चलोगे कि आप क्या करोगे, जो भी आपके सामने इक्वेशन आए उसमें आप क्वेश्चन में, है ना, ये प्रैक्टिस आप शुरू से ही करते हुए चलना कि जो भी आप क्वेश्चन रीड करो ना मेन एग्जाम में, उस टाइम पे अगर बाई चांस मान के चलो हंड्रेड एम पी एस यहाँ दे रखी है, तो उसी में क्या करो, एरो बना के पेपर में लिख दो, पेपर में हैंड टू हैंड लिख दो, क्योंकि इतना टाइम वहां पे नहीं मिलता। तो पेपर में क्या लिख दोगे, टेन की पावर एट, बस उसका कुछ मत लिखना, बीपीएस वगैरह कुछ मत लिखना, एक्स्ट्रा टाइम वहां पे खराब नहीं करना आपको, बस टेन की पावर एट लिख के छोड़ दो, इसका मतलब आपकी यूनिट सेकंड में आ चुकी है, ठीक है। अच्छा उसके बाद देखो ओवर ए वन किलोमीटर, ठीक है भाई, आपको जो इस वो क्या बोलते हैं डिस्टेंस होती है वो किलोमीटर में चलती है, तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे चेंज मत करो, ठीक, किलोमीटर में चलती है तो ठीक है, एक किलोमीटर की बात कर रहे हैं तो किलोमीटर में आपको डिस्टेंस रखनी होती है। हम्म। केबल वन किलोमीटर केबल बात कर रहे हैं, एक किलोमीटर आपकी केबल है विद नो रिपीटर, इसका मतलब बीच में कोई रिपीटर नहीं है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, इससे हमें कोई फर्क भी नहीं पड़ता। अच्छा, if the minimum frame size required for this network is one two five zero bytes, देखो फ्रेम साइज दे रखी है आपको, फ्रेम साइज आप पहले दे रखी है, यहाँ पे फ्रेम साइज आपको दे रखी है, और फ्रेम साइज क्या दे रखी है आपको वन टू फाइव जीरो, ना फ्रेम साइज दे रखी है वन टू फाइव जीरो, और किसमें दे रखी है, बाइट में दे रखी है, किसमें दे रखी है, बाइट में। तो आप एक काम करो, इसको हैंड टू हैंड ना बिट में ले लो, क्योंकि आप बाकी यूनिट बिट में ले रहे हो, इसको बिट में ले लेना, ठीक है, इसको बिट में ले लेना, ठीक है। तो ये क्या बन जाएगी, बिट बन जाएगी। एक, एक समान यूनिट लेके चलना, और एक समान यूनिट का मतलब है कि इस टाइप के क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए हमेशा और हमेशा यूनिट आप बिट में ही लेके चलना, क्योंकि अगर बाई चांस आपको लास्ट में बाइट में कन्वर्ट करवाएं तो कोई फर्क नहीं है, आप आठ से डिवाइड कर देना। अच्छा, what is the signal speed in cable? Signal speed का मतलब क्या होता है भाई? सिग्नल स्पीड का मतलब क्या होता है? सिग्नल स्पीड का मतलब क्या होता है भाई? ध्यान रखना, वेलोसिटी की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं? वेलोसिटी। तो किसकी बात कर रहे हैं? वेलोसिटी आपसे पूछ रहे हैं, आपको वेलोसिटी आपसे पूछ रहे हैं, और वेलोसिटी आपको क्या करनी है? कैलकुलेट करनी है। वेलोसिटी क्या करनी है आपको? कैलकुलेट करनी है, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पे जब भी हम C S M A C D की बात करते हैं, देखो पॉइंट समझना, जब भी हम C S M A C D की बात करते हैं तो हमारे पास में C S M A C D के कंसेप्ट में मैंने आपको बहुत अच्छे तरीके से एक पॉइंट समझाया था कि भी जब भी C S M A C D के कंसेप्ट को स्टडी करते हैं तो एक सिंगल केबल होती है, ठीक है। इस सिंगल केबल के ऊपर सारे के सारे क्या होते हैं? स्टेशन होते हैं। एक ही केबल होती है और एक केबल के ऊपर क्या होते हैं? सारे के सारे क्या होते हैं? स्टेशन होते हैं। अब देखो, अब हमें एक पॉइंट को ध्यान रखना है कि यहाँ पे जब भी हम C S M A C D की बात करते हैं तो C S M A C D के केस में जो आपका ट्रांसमिशन टाइम है, है ना, जो आपका ट्रांसमिशन टाइम है वो ट्रांसमिशन टाइम, ट्रांसमिशन टाइम हमेशा और हमेशा ग्रेटर देन इक्वल टू किसके होना चाहिए, टू इंटू प्रोपोगेशन टाइम या प्रोपोगेशन डिले। ये आपको हमेशा ध्यान रखनी है कि ट्रांसमिशन टाइम हमेशा आपका ग्रेटर देन इक्वल टू होना चाहिए टू इंटू पी टी। इसका रीजन मैंने आपको बहुत अच्छे समझाया था। इसका रीजन क्या है भाई, कोलिजन डिटेक्शन, है ना। आपको इतना सा ध्यान रखना है कि C S M A C D के अंदर जो आपका ट्रांसमिशन टाइम है वो हमेशा और हमेशा ग्रेटर देन होना चाहिए या बराबर होना चाहिए टू इंटू पी टी, क्योंकि अगर आपका कोलिजन लास्ट, लास्ट छोर पे बकर हो जाए तो उसके बाद उस कोलिजन का डिटेक्शन कितने टू पी टी पे हो जाए, ठीक है। अब सिंपल सा बात है कि इसके अंदर आप इक्वेशन के अंदर आप फॉर्म, ये जो फॉर्मूला है इस फॉर्मूला के अंदर वैल्यू पुट कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। क्या फॉर्मूला क्या बन जाएगा भाई, यहाँ पे क्या बन जाएगा, ट्रांसमिशन टाइम मतलब क्या होता है, फ्रेम साइज, है ना, एफ का मतलब फ्रेम साइज होता है, ठीक है। मैं सिंपल शॉर्टकट में लिख देता हूँ, तो फ्रेम साइज होता है, और फ्रेम साइज डिवाइड बाई क्या, bandwidth, frame size divide by क्या, बैंडविड्थ। अच्छा देन ना इसको इक्वल टू ले लेना, ठीक है, इसको इक्वल टू ले लेना क्योंकि हमें इक्वल टू से सोल्व करना है। Two into propagation time, propagation time direct दे रखा है क्या, नहीं दे रखा, तो क्या होता है, लेंथ, लेंथ या डिस्टेंस एक ही बात है, length upon velocity, length upon velocity निकालना क्या है, वेलोसिटी निकालना है, बाकी आपको वैल्यू सारी दे रखी है। देखो बाकी वैल्यू दे रखी है, फ्रेम साइज कितने दे रखी है, बारह सौ पचास मल्टीप्लाई एट, बैंडविड्थ कितने रखी है, टेन पावर एट, और डिस्टेंस कितने रखी है, देखो डिस्टेंस भी दे रखी है आपको ना, डिस्टेंस लिख देता हूँ आपको, डिस्टेंस भी यहाँ पे गिवन है, कितने रखी है, एक किलोमीटर, ठीक है, तो ठीक है किलोमीटर में रखनी होती है डिस्टेंस को, एक किलोमीटर दे रखी है, ठीक है। तो यहाँ पे बाकी सारी चीज़ दे रखी है, बताओ भाई इसकी वैल्यू को फ्रेम साइज कितने रखी है, फ्रेम साइज कितनी रखी है, बारह सौ पचास, है ना, बारह सौ पचास मल्टीप्लाई एट, ठीक है, बारह सौ पचास मल्टीप्लाई एट और डिवाइड बाई क्या, बैंड कितने रखी है, टेन की पावर क्या, एट। अच्छा टू इंटू लेंथ कितने रखी है, वन, और वेलोसिटी हमें निकालनी है तो वी हमें निकालनी है, ठीक है। इस इक्वेशन को मैं अब शॉर्टकट लिख रहा हूँ, शॉर्टकट लिख दूँ, लिख दूँ शॉर्टकट, समझ जाओगे। अच्छा शॉर्टकट क्या होगा, इस वी को उसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, इसको इस साथ मल्टीप्लाई करेंगे, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, इसके, इसके डिवीजन में इसको लिख दूं, नहीं समझे? देखो मैं कर क्या रहा हूं यहाँ पे, सिंपल सी बात है कि ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहा हूँ। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करने का मतलब है कि मैं सिंपल सा क्या कर सकता हूँ कि इस, इसके डिवीजन में इसको लिख दूंगा, ठीक है, मतलब रिवर्स करके, रिवर्स करके। तो कैसे करूंगा, देखो मैं कह रहा हूँ बारह सौ पचास, बारह सौ पचास मल्टीप्लाई क्या, एट मल्टीप्लाई क्या, वी, मैं इसको इससे मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, देखो इसको इससे मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, तो मैं कह रहा हूँ इक्वल टू क्या, टेन की पावर एट, टेन की पावर एट इंटू क्या, टू इंटू क्या, वन।
डन। वी की वैल्यू निकालनी है, वी की वैल्यू कैलकुलेट करो, वी इक्वल टू क्या हो जाएगा, टेन पर क्या एट मल्टीप्लाई क्या टू, ये तो एच टू एच। अब इसको किसमें पहुंचा दो, डिवीजन में। अच्छा बारह सौ पचास मल्टीप्लाई क्या एट। अच्छा देखो इसको, इसको है ना एक काम कर लो, बारह सौ पचास को एट से मल्टीप्लाई कर लो, तो मेरे हिसाब से अगर बारह सौ पचास को एट मल्टीप्लाई करो दस हज़ार आ जाएगा, दस हज़ार डायरेक्ट आ जाएगा ना। तो अगर यहाँ पे काटने के बजाय आप मल्टीप्लाई कर लेना, तो मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, टेन की पावर एट मल्टीप्लाई क्या टू और डिवाइड बाई क्या दस हज़ार, दस हज़ार आएगा, ठीक है। तो बारह सौ पचास को अगर आठ से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आता है, दस हज़ार आता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मैं कह रहा हूँ, देखो ये, ये जो वैल्यू है कितने हो जाएगी, चार जीरो मतलब क्या, टेन की पावर क्या फोर, टेन की पावर क्या फोर। तो अगर ये टेन की पावर फोर है, अगर ये टेन की पावर फोर है तो टेन की पावर फोर यहाँ से कम कर दो, तो यहाँ पे कितनी बच जाएगी, टेन की पावर फोर मल्टीप्लाई क्या टू, और टेन की पावर फोर मतलब क्या होता है चार बार जीरो दो और है, तो दो के बाद चार बार जीरो, दो के बाद चार बार जीरो। बहुत सारे स्टूडेंट के फेस ऐसे हो रहे हैं कि ये क्या चल रहा है, ये प्रोग्रामर की हकीकत चल रही है, है ना। तो या तो आप तैयारी करना छोड़ दो या सीख लो, ठीक है, ये प्रोग्रामर की हकीकत चल रही है। ओके, तो इसका आंसर क्या जाएगा भाई, एक बार आंसर आंसर क्या जाएगा, बीस हजार। आंसर क्या जाएगा, बीस हजार। इसका मतलब है वेलोसिटी पूछा है तो बीस हजार किलोमीटर पर सेकंड इसकी होगी वेलोसिटी होगी, ठीक है। तो एक बार नोट डाउन कर लीजिए, जिनका नहीं हुआ वो नोट डाउन कर लीजिए। क्या <laughs> कॉम्प्लिकेटेड कुछ नहीं होता क्वेश्चन के अंदर। देखो कैलकुलेशन को इतना फास्ट करो, एक तो चीज आपको स्पेशल ध्यान रखना है, ये चीज मैं बता भी देता हूँ कि कैलकुलेशन आपको इतना फास्ट करना है कि कैलकुलेशन आपकी एक बार में आपका कैलकुलेशन कंप्लीट हो जाए, है ना। कैलकुलेशन बहुत फास्ट किया करो एक तो। हो गया, ठीक है, नोट डाउन करो ये वाला। बिना बातें करे जो नहीं आए ना वो तो गलती से बात मत कर लेना, आज वैसे गुस्सा आ रहा आप लोगों के ऊपर, तो बिना बातें करें अपना खुद का खुद के पेपर में देखना है, ठीक है। पड़ोसी से बात नहीं करनी, पड़ोसी उस टाइम नहीं मिलेंगे आपको, सत्ताईस अक्टूबर को सच में नहीं मिलेंगे पड़ोसी आपको, ये फैक्ट है। अपने खुद के पेपर में नोट डाउन करना है, अगर आपको नोट डाउन करना है तो नोट डाउन करो खुद के पेपर में।
फिर टेस्ट के बाद आपका मूड ऑफ होता है, ऑन होता है, ये आपकी पढ़ाई भी डिपेंड करता है। अगर आपने अच्छी पढ़ाई की हुई है तो आपका मूड ऑन रहेगा और मज़ा आएगा, आपको हंसी आएगी, और आपकी पढ़ाई नहीं है तो इसका मतलब है कि आप कहीं ना कहीं आप मिस्टेक कर रहे हो। देखो अगर रैंकिंग की बात करूँ तो मैं आपको अभी लास्ट में क्या करूँगा, ऑनलाइन वाले बच्चों की जिन्होंने दो से चार टेस्ट दिया था उनकी भी सबकी रैंक मैं अभी ओपन कर दूंगा, आपकी रैंक कल तक आ जाएगी। हम्म, नेक्स्ट चलें, हो गया, ठीक है। देखो अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, वापस कैलकुलेशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, in the network, in the network two double zero dot ten dot eleven dot one double four और स्लैश ट्वेंटी सेवन, इसका मतलब है सी I D R addressing की बात कर रहे हैं। तो ये कह रहा है कि आपको एक एड्रेस दे रखा है, आपको एक एड्रेस दे रखा है, आईपी एड्रेस दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे सी I D R की बात कर रहे हैं, सी I D R का एक आईपी एड्रेस दे रखा है two double zero dot ten dot eleven dot one double four और स्लैश क्या ट्वेंटी सेवन। ट्वेंटी सेवन क्या डिनोट करता है भाई, मास्क, ना, ट्वेंटी सेवन मास्क को डिनोट करता है। आगे पढ़ लीजिए, the fourth octant, fourth octal in decimal of the last IP address of the network which can be assigned to a host. ये कह रहे हैं कि इस नेटवर्क का लास्ट आईपी एड्रेस क्या होगा जो किसी एक होस्ट को असाइन किया जा सकता है। लास्ट आईपी एड्रेस क्या होगा जो एक होस्ट को असाइन किया जा सकता है। तो देखो सिंपल सी बात है कि यहाँ पे आप, यहाँ पे आप क्या करो, इस क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए आपका मास्क है, ये क्या आपका मास्क है, और मास्क आपको ये बताता है कि 27 टाइम 1 है, 27 टाइम 1 है, इसका मतलब लास्ट के 5 जो बिट है, भाई सीधी सी बात है 32, 2 की पावर 32 माइनस 27, इसका मतलब 2 की पावर क्या 5, 2 की पावर 5 जो बिट, 2 की पावर 5, इसका मतलब जो 32 लास्ट के जो 32 एड्रेस है वो आपके ब्लॉक एड्रेस किसके रूप में यूज किए जाएंगे, उस नेटवर्क में यूज किए जाएंगे ब्लॉक के रूप में। अब है ना, उस ब्लॉक एड्रेस में तो नेटवर्क आईडी भी होगी और डीबीए भी होगा। तो हमें लास्ट होस्ट का एड्रेस फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक सौ जो एक सौ चौवालीस है, इस 144 को सॉर्ट आउट कर लीजिए, क्योंकि इससे हमें पता लग जाएगा कि ये ब्लॉक कहाँ से स्टार्ट होगा, ठीक है। 144 का बाइनरी क्या होता है भाई, 128, 128 का 64 नहीं होगा, 128 और 64 नहीं होगा, 32 भी नहीं होगा, कितना होगा 16, 128 और 16 कितना होगा, 128 16 कितना 144, ठीक है। अच्छा उसके बाद 16 के बाद 8 4 2 और 1, ठीक है, 8 4 2 और 1। अब देखो हमें ये ध्यान रखना है कि ये लास्ट के जो 5 बिट है, ये लास्ट के जो 5 बिट है ये आपके होस्ट को रिप्रेजेंट करते हैं। किसको रिप्रेजेंट करते हैं, होस्ट को रिप्रेजेंट करते हैं। अब ये लास्ट के 5 बिट है, इनसे सारे आईपी एड्रेस बनते हैं, और सारे आईपी एड्रेस क्या बनते हैं भाई, यहाँ पे अगर मैं आईपी एड्रेस बात करूँ तो आईपी एड्रेस क्या बनेंगे सारे 5 बिट से, 5 0 4 0 1 1, वन जीरो, और इस टाइप लास्ट में क्या होगा? वन वन। देखो यहाँ पे एक पॉइंट समझना आपको, अगर मैं लास्ट की बात करूँ यहाँ पे तो मैं लास्ट में आपको दोनों दोनों पॉइंट लिखवा देता हूँ। One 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 zero, ये तो लास्ट होस्ट का होगा, ये तो लास्ट होस्ट का होगा, और उसके बाद one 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 one, ये क्या बन जाएगा? उस नेटवर्क का डीबीए। है ना, जब भी हम आईपी एड्रेस देने की बात करते हैं तो सारे के सारे वन, जो सारे के सारे वन होते हैं वो तो क्या बन जाते हैं? वो तो डीबीए बन जाते हैं, वो तो क्या बन जाते हैं? डीबीए। और सारे के सारे जीरो क्या होते हैं? सारे जीरो क्या, सारे के सारे जीरो किसको नोट करते हैं? नेटवर्क आईडी को डिनोट करते हैं। तो लास्ट जो देखो ये लास्ट होस्ट होगा, ये क्या होगा? Last host, last host IP address, last host IP address, ये लास्ट होस्ट का आईपी एड्रेस होगा। अब इसको डेसिमल में कन्वर्ट कर लीजिए। डेसिमल क्या होगा भाई? लास्ट होस्ट मतलब ये तीन बिट जीरो, ये तीन बिट तो फिक्स है, तो तीन बिट क्या होगी इसके आगे? वन डबल जीरो, फिर उसके बाद वन टू थ्री फोर और जीरो। इसको डेसिमल देख लो भाई, डेसिमल क्या होगा ये? एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस और सोलह, एक सौ चौवालीस और आठ, एक सौ चौवालीस और आठ कितना हो गया? दो सौ बावन और चार, छप्पन और दो, दो सौ अठा, मतलब अट्ठावन है ना, इसका मतलब एक सौ अट्ठावन। देख लीजिए भाई क्या होगा आंसर, एक सौ अट्ठावन। What is right answer? एक, अरे एक सौ अट्ठावन, एक सौ सत्तावन कैसे निकाल रहे हो? एक सौ अट्ठावन, ठीक है, सबका ही सही होगा, कोई है ऐसा जिसका गलत हुआ है? ओके, तो यहाँ पे हमारे पास लास्ट हो, लास्ट होस्ट का आईपी एड्रेस पूछा गया था। लास्ट होस्ट का आईपी एड्रेस क्या होगा? वन फिफ्टी एट होगा, ठीक है। तो यहाँ पे लास्ट होस्ट का आईपी एड्रेस वन फिफ्टी एट होगा। तो ये क्वेश्चन तो मेरे हिसाब से शायद मतलब मैक्सिमम स्टूडेंट का सही होना चाहिए, क्योंकि बहुत ईजी सा क्वेश्चन था, कोई खास ट्रिक भी नहीं थी। अच्छा, उसके बाद देखो आपसे पूछा है maximum number, maximum number of IPv four router address that can be listed. ये कह रहे हैं कि आपके maximum number IP router, IP router, आपको करना क्या है कि maximum number IP router address that can be listed in the record route, है ना। एक आपके पास फील्ड होती है record route, record route field क्या काम आती है भाई? रिकॉर्ड रूट फील्ड काम क्या आती है, है ना। जब भी हम रिकॉर्ड रूट की बात करते हैं, जब भी हम रिकॉर्ड रूट की बात करते हैं तो रिकॉर्ड रूट की सहायता से हम इंटरमीडिएट राउटर का एड्रेस स्टोर करते हैं। हम क्या करते हैं? इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट राउटर, है ना, इंटरमीडिएट राउटर का intermediate router address, address store. अब जब हम इंटरमीडिएट राउटर का एड्रेस स्टोर करते हैं और जो रिकॉर्ड रिकॉर्ड रूट जो आपका, आपकी जो फील्ड होती है ये आपकी आईपीवी फोर की ऑप्शनल फील्ड होती है। कैसी होती है?
है ना। I P V four क्या होती है? ऑप्शनल फील्ड होती है। और I P V four optional field के रूप में कितने बाइट यूज करता है? कितने? 40 बाइट, है ना। I P V four optional, आप पॉइंट को ध्यान रखना, I P V four optional के रूप में, I P V four optional के रूप में कितने बाइट होते हैं? 40 बाइट, 40 बाइट होते हैं। और भाई आपका जो इंटरमीडिएट राउटर के द्वारा जब रिकॉर्ड रूट में जब एड्रेस स्टोर किया जाएगा, जब रिकॉर्ड रूट में जब एड्रेस स्टोर किया जाएगा तो I P V four के अंदर जो एड्रेस की साइज होती है कितनी होती है? 32 बिट, है ना। 32 बिट या मैं कहता हूँ 4 बाइट, 4 बाइट। अब देखो आपके पास में 40 बाइट तो ऑप्शनल के रूप में फील्ड है। अब ये कह रहे हैं कि आपके कितने record root option field of an I P V four header is, आपके मैक्सिमम कितने आईपी एड्रेस को स्टोर किया जा सकता है। तो अगर मैक्सिमम आईपी एड्रेस को स्टोर करने की बात करता हूं तो आपके पास में I P V four में जो ऑप्शनल फील्ड है वो 40 बाइट है। और 40 बाइट का मतलब है कि आप 4-4 बाइट के कितने एड्रेस रख सकते हो? 10। 4-4 बाइट कितने? 10, है ना। यहाँ पे हम कहते हैं कि 4-4 बाइट के हम 10 एड्रेस, 10 आईपी एड्रेस को हम स्टोर कर सकते हैं। लेकिन कहानी आती है कि जब आप 10 आईपी एड्रेस को स्टोर करोगे तो 10 आईपी एड्रेस में तो साइज ही चौ-, 40 हो जाएगी। भाई 10 आईपी एड्रेस स्टोर करने का मतलब है कि 40 की 40 बाइट को आपने यूज कर लिया। और ऑप्शनल जो बाइट है उसमें आप ये तो बताओगे ना कि हमने रिकॉर्ड रूट की सहायता से एड्रेस को स्टोर किया, तो इसका मतलब 40 तो पूरे हम नहीं कर पाएंगे, 40 तो पूरे हम नहीं कर पाएंगे, इसका मतलब 10 एड्रेस तो हम पूरे स्टोर नहीं कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि हमें यहाँ पे ये भी तो बताना होता है कि हम रिकॉर्ड रूट की सहायता से हम राउटरों के रिकॉर्ड, राउटरों के एड्रेस को हम क्या स्टोर कर रहे हैं, तो उसकी इंफॉर्मेशन भी हमें स्टोर करनी होती है, है ना। अगर उसकी इंफॉर्मेशन स्टोर करने के लिए एक भी, एक सिंगल बिट भी अगर हमने यूज कर ली तो 40 बाइट तो हम यूज नहीं कर सकते। तो हम ये कह सकते हैं कि 10 जो आईपी एड्रेस है उसको तो हम स्टोर नहीं कर पाएंगे। तो हम कह सकते हैं कि अगर 10 को स्टोर नहीं कर पाएंगे तो मैक्सिमम इस कित-, कितने कर लेंगे, 9 को कितने कर लेंगे। What is right answer? 9 is the right answer. Online वाले स्टूडेंट हैं वो अपनी तैयारी परख लीजिए, फील कर लीजिए कि प्रोग्रामर क्या होता है, क्योंकि इस टाइप के आपके क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। और अगर आप इस टाइप के क्वेश्चन को सोल्व करने की कैपेसिटी रखते हो तो इसका मतलब है कि आप प्रोग्रामर की तैयारी परफेक्टली आपकी चल रही है। और इस टाइप क्वेश्चन अगर आप सोल्व नहीं कर पा रहे हो तो कहीं ना कहीं आपकी तैयारी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, कुछ ना कुछ कमियां है। वो कमी किस तरफ से, आपकी तरफ से है, देख लीजिए आप प्रॉपरली। आगे चलूं, ये क्वेश्चन तो इजी था ना, ऐसा कोई बहुत बड़ी ट्रिक नहीं थी। जस्ट आपको करना क्या था कि आपको ये इसमें एक माइंड यूज करना था कि आप जो ऑप्शनल फील्ड होती है वो 40 बाइट की होती है और आपके रिकॉर्ड रूट क्या करता है, आपके इंटरमीडिएट राउटरों का रूट स्टोर करता है। और रूट स्टोर करने का मतलब मैक्सिमम कितना राउटर कर सकता है भाई, 40 बाइट में 10 का हो सकता है, लेकिन दस, 40 की 40 बाइट अगर हम सारे के सारे एड्रेस को दे दिए तो इसका मतलब क्या, कुछ तो इन्फॉर्मेशन एक्स्ट्रा रखोगे, तो 40 तो हम नहीं दे पाएंगे, तो इसका मतलब है कि 9 दे पाएंगे मैक्सिमम। फिर लोग न्यूमेरिकल, देखो IP address of size hundred byte, IP address है वो हंड्रेड बाइट आपका आईपी एड्रेस है, उसकी IP datagram, IP datagram of size, इसका मतलब है कि आपकी डेटाग्राम की साइज है। तो सीधी सी बात है डेटाग्राम साइज हमें उस चीज़ से मतलब नहीं है, हमें मतलब है कि हमारे पास जो डेटा है उस डेटा की साइज है ना। डेटाग्राम को मतलब यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना आपको, हम बात कर रहे हैं डेटा, डेटा की साइज है कितना है, हंड्रेड थाउजेंड, थाउजेंड बाइट, ठीक है भाई, थाउजेंड बाइट आपका डेटाग्राम, मतलब एक, एक टेस्ट में कहता हूँ पैकेट की साइज है, ठीक है, पैकेट आपका कितना है, थाउजेंड बाइट का है, ठीक है। उसके बाद कह रहा है arrive, arrive at a router, एक राउटर के पास आता है, the router has to forward this packet on link, आपका जो राउटर है वो इस पैकेट को फॉरवर्ड करता है, और फॉरवर्ड कैसे करता है, link whose M T U, M T U क्या होता है भाई, मैक्सिमम ट्रांसफरेबल यूनिट। तो ये आप कह रहा है एम टी यू, आपको एम टी यू दे रखा है, एम टी यू आपको दे रखा है, और एम टी यू यहाँ पे क्या दे रखा है, मैक्सिमम ट्रांसमिशन यूनिट, आपको क्या दे रखा है, हंड्रेड क्या बाइट। इसका मतलब है कि आपके राउटर के पास, यहाँ मैं कह रहा हूँ आपके राउटर के पास जो पैकेट आया है वो तो हज़ार बाइट का आया, कितने बाइट का है, हज़ार बाइट का है, लेकिन आगे जो हम पैकेट भेज सकते हैं, आगे जो कैपेसिटी है वो कितनी है, आगे कैपेसिटी कितनी है, सौ बाइट है। अगर इस टाइप से आपके राउटर के पास कोई पैकेट आता है जिसको आगे भेजते समय, आगे भेजते समय अगर हम मैक्सिमम ट्रांसफर यूनिट हमारी कम होती है तो क्या करते हैं, क्या करते हैं, फ्रेगमेंटेशन, है ना। यहाँ पे हम फ्रेगमेंटेशन करेंगे, और फ्रेगमेंटेशन करने का मतलब यहाँ पे होता है कि हमारे पास में, हमारे पास में जो पर्टिकुलर पैकेट है उस पैकेट क्या करो, टुकड़ों में तोड़ दो। अब उसके बाद नेक्स्ट आप क्वेश्चन पढ़ो, assume that the size of IP header, ये कह रहे हैं कि आपको आईपी हेडर की जो साइज है ना वो बीस बाइट है। इसका मतलब इसको भी फिल्टर कर लो भाई, जो आपका हज़ार बाइट जो आपका पैकेट है उस हज़ार बाइट पैकेट में नौ सौ अस्सी बाइट तो क्या है, डेटा है, नौ सौ बाइट क्या है, डेटा है, और बीस बाइट क्या है, हेडर है। देखो ध्यान ना, ये, ये डिवाइड कर लेना अभी, नौ सौ अस्सी बाइट डेटा है, बीस बाइट क्या है, हेडर है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद करें the number of fragment, the number of fragment, the number of fragment that the IP datagram will be divided into four transmission. आपको भाई कितने फ्रेगमेंट में तोड़ना पड़ेगा, कितने फ्रेगमेंट तोड़ना पड़ेगा। तो देखो यहाँ पे इस, इस कंसेप्ट को मैंने बहुत अच्छे से आपको समझाया था, और क्या समझाया था कि जब हमारे पास में जो एक पर्टिकुलर पैकेट है उस पैकेट को तोड़ने की बात करते हैं तो मैक्सिमम ट्रांसफरेबल यूनिट जो आपकी होती है, इसका मतलब ये जो सौ बाइट है, इस सौ बाइट को मैं दो टाइप से यूज करता हूँ। कैसे, बीस बाइट तो हेडर यूज करूंगा। देखो भाई हेडर तो आप चेंज कर नहीं सकते, हेडर तो आपको, आपको फ्रेगमेंट के साथ भी बीस बाइट का रखना ही पड़ेगा। तो यहाँ पे कितने, कितने बाइट डेटा रख सकता हूँ मैं, अस्सी। देखो hundred byte total empty unit है, तो इसका मतलब है अस्सी बाइट यहाँ पे क्या हो जाएगा। अब एक फ्रेगमेंट में अस्सी बाइट डेटा लेके जा रहा हूँ, एक फ्रेगमेंट में अस्सी बाइट डेटा लेके जा रहा हूँ, तो यहाँ पे नौ सौ अस्सी बाइट डेटा को ले जाने के लिए कितने फ्रेगमेंट करने पड़ेंगे, नौ सौ अस्सी डिवाइड बाई क्या, नौ सौ अस्सी डिवाइड बाई क्या? अस्सी। डिवाइड कर लो भाई। एक, और कितने बच गए? कितने बच गए? अठारह। अठारह का मतलब क्या? ज़ीरो। तो देखो यहाँ मैं कह रहा हूँ आठ दूनी आठ दूनी सोलह, बारह पॉइंट बारह पॉइंट क्या? कुछ आ रहा है। तो बारह पॉइंट कुछ का मतलब जैसे बारह पॉइंट सपोज़ करो कुछ भी आ रहा है तो हम क्या बारह पॉइंट तो ले नहीं सकते, कितने लेंगे? कितने लेंगे? तो बारह पॉइंट तो आप ले नहीं सकते, कितने लेंगे? तेरह। राइट आंसर क्या होगा? तेरह इज़ द सही हुआ ना सबका? इजी सा क्वेश्चन था, इसमें तो क्या ही करना था। देखो, ये इस टाइप के क्वेश्चन आपके रॉन्ग नहीं होने चाहिए, क्योंकि डायरेक्टली आपको सारा बहुत अच्छे से बता रखा है, आपको हर कंसेप्ट को बहुत अच्छे से बता रखा है। तो इतना सब कुछ सीखने के बाद भी अगर आप रॉन्ग करते हो तो फिर गलत है। आप साथ के साथ नोट डाउन करते रहो, अगर आपको कहीं पे कोई डाउट है, इसका मतलब क्वेश्चन में अगर आपको लगता है कि हमने कहीं मिस्टेक की है तो आप नोट डाउन करते रहो। दिमाग के सारे स्रोत खुल रहे हैं, थोड़ा थोड़ा फील हो रहा है कि पेपर कैसे आने वाला है, हमें किस लेवल की तैयारी करनी है। आगे चलो, नेक्स्ट चलो। देखो नेक्स्ट आपके आता है which one of the following is true. सत्य कह रहे हैं भाई, सत्य कथन पूछ रहे हैं आपसे, है ना, झूठ नहीं बोलना, सच बात पूछ रहे हैं ना। About the interior gateway routing protocol, ठीक है, इंटीरियर गेटवे राउटिंग प्रोटोकॉल बारे में बात कर रहे हैं। Routing information protocol and open shortest path first, इसका मतलब आपको एक तो आरआईपी के बारे में बात कर रहे हैं और एक ओएसपी के बारे में बात कर रहे हैं। तो देखो ये कह रहे हैं RIP use distance vector routing, सही बात है भाई, आरआईपी डिस्टेंस वेक्टर राउटिंग को यूज करता है, कोई OSPF use link state routing, तो सत्य पूछ रहे हैं ना, तो पहले सही हो गया, बाकी गलत है सारे। ओएसपीएफ यूज डिस्टेंस नहीं, ओएसपीएफ डिस्टेंस वेक्टर नहीं करता। अच्छा बोथ आरआईपी ना ना ये भी नहीं करता, बोथ आरआईपी नहीं, सारे गलत है। तो ये तो डायरेक्टली आपके नोट्स से क्वेश्चन था, तो इसमें तो कुछ सोचने की बात ही नहीं थी, ठीक है। डिटो नोट से करवाया था ना, इसमें सोचने कुछ कंसेप्ट नहीं था, डायरेक्टली आपके नोट से ही था। नेक्स्ट देखो, in an ethernet ethernet local area network, ethernet local area network बात कर रहा है, which one of the following statement is true. ये कह रहा है इनमें से कौन सा सत्य कथन है ना, सही बात कर रहे हैं, इथरनेट फ्रेम नेटवर्क की बात कर रहे हैं और उसमें सत्य पूछ रहे हैं। देखो a station stop to sense the channel once it start transmission transmitting a frame. ये कह रहे हैं कि जो एक स्टेशन है वो आपके चैनल को सेंस करना बंद कर देता है जब एक बार वो ट्रांसमिशन स्टार्ट कर देता है। सही बात है गलत बात है? सही बात है गलत बात है?
रॉन्ग है राइट है? रॉन्ग है, है ना। स्टेशन ट्रांसमिशन करने के बाद भी कंटिन्यू सेंस करता है कि बाई चांस अगर बाई चांस अगर वहाँ पे कोलिजन हो जाता है तो कोलिजन का डिटेक्शन भी करता है, तो ट्रांसमिशन करने के बाद वो सेंस करना बंद नहीं करता, सेंस करता रहता है, ठीक है। तो ये तो रॉन्ग स्टेटमेंट है। The purpose of jamming signal is to pad the frame that are smaller than the minimum. Jamming signal कब ट्रांसमिट होते हैं? देखो जैमिंग सिग्नल ट्रांसमिट कब होते हैं? अगर, अगर आपका कोलिजन 2 पीटी से पहले आकर हो जाता है, अगर आपका कोलिजन 2 पीटी से पहले आकर हो जाता है तो अप टू 2 पीटी तक आपको क्या करना है? जैमिंग सिग्नल को ट्रांसमिट करना है। तो ध्यान रखना है आपको कि अप टू 2 पीटी तक हम जैमिंग सिग्नल ट्रांसमिट करते हैं जब आपका क्या कोलिजन कितना 2 पीटी से पहले हो जाता है। इसका मतलब ये भी स्टेटमेंट गलत है, गलत कह रहे हैं, जैमिंग सिग्नल हमें पता है बहुत अच्छे से, तो ये तो नहीं होता। A station continue to transmit the packet even after the collision is detected. एक स्टेशन कंटिन्यू ट्रांसमिट करता रहता है जब कोलिजन उसका पता लग जाता है कोलिजन का। तो तीन गलत हो गए तो एक तो सच मिलेगा, है ना। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। तो पढ़ लीजिए डी को भी। The exponential back off mechanism, exponential back off mechanism होता है reduce the, reduce the probability of collision and retransmission. बिल्कुल सही बात है। जो एक्सपोनेंशियल बैक ऑफ एल्गोरिथम है वही आपके क्या करती है, आपके रिड्यूस करती है कि आप जब दोबारा से ट्रांसमिट करो उस टाइम पे आपके कोलिजन होने के चांसेस कम हो जाएं। एक्सपोनेंशियल बैक ऑफ एल्गोरिथम को इंप्लीमेंट करने आत-, करना आता है ना अच्छे से, नेक्स्ट एग्जाम में क्वेश्चन मिलेंगे तीन, एक ही उसके। तो राइट आंसर क्या होगा? D is the right answer. वापिस से लो, क्या आ गया? A network has a data transmission bandwidth. एक नेटवर्क है उसमें आपकी डेटा ट्रांसमिशन की बैंडविड्थ डायरेक्ट दे रखी है ना, बैंडविड्थ आपको डायरेक्ट दे रखी है, इसका मतलब बैंडविड्थ आपको लिख के दे रहे हैं कितनी, बीस इंटू टेन की पावर सिक्स बिट्स पर सेकंड। तो ये तो सीधा ही कह रहे हैं बैंडविड्थ, तो लिख लीजिए अभी बैंडविड्थ। बैंडविड्थ आपको डायरेक्ट दे रखा है कितना, ट्वेंटी इंटू टेन की पावर क्या सिक्स, ठीक है, और बिट्स पर सेकंड में दे रखा है तो आपको बिट्स पर सेकंड में कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। Is use C S M A C D in the MAC layer, the maximum signal propagation time, maximum signal propagation time from one node to another node is 40 microsecond. तो ध्यान यहाँ पे क्या दे रखा है, क्या दे रखा है, पीटी, पीटी कितना दे रखा है, 40 माइक्रो, है ना, 40 माइक्रो सेकंड दे रखा है। तो क्या लिख सकता हूँ इसको, क्या लिखता हूँ, 40 इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स। अच्छा, उसके बाद कह रहा था minimum size of frame, frame in network is. तो फ्रेम के अंदर जो नेटवर्क है उसके अंदर मिनिमम फ्रेम साइज पूछ रहे हैं, मिनिमम फ्रेम साइज पूछ रहे हैं। अच्छा, तो यहाँ पे क्या करना है आपको, मिनिमम फ्रेम साइज निकालनी है। तो आपको बैंडविड्थ दे रखी है, साथ में आपको क्या दे रखा है, आपको पीटी दे रखा है, पीटी आपको डायरेक्ट दे रखा है, तो मेरे हिसाब से शायद इस क्वेश्चन में कोई दिक्कत आएगी नहीं। मिनिमम फ्रेम निकालना है तो करना क्या भाई, जब भी C S M A C D की बात करते हैं तो C S M A C D में हमें पता है कि जो आपके पास में, आपके पास में जो ट्रांसमिशन टाइम होता है वो ट्रांसमिशन टाइम हमेशा ग्रेटर देन किसके होता है, टू इंटू पी टी के, टू इंटू पी टी के। बस वैल्यू पुट करनी है, आपका क्वेश्चन आ जाएगा। तो फ्रेम साइज, ट्रांसमिशन टाइम क्या होता है, फ्रेम साइज डिवाइड बाई क्या, बैंडविड्थ, और उसके मतलब क्या, टू इंटू पी टी, ठीक है। फ्रेम साइज पूछिए तो बैंडविड्थ कुछ साइड लेके चले जाओ, तो बैंडविड्थ कुछ कर लेके चले जाओ, इसका तो फ्रेम साइज आ जाएगी। तो फ्रेम साइज इक्वल टू क्या हो जाएगा, टू इंटू पी टी क्या दे रखा है, ये दे रखा है देखो चालीस इंटू चालीस इंटू टेन की पावर क्या, माइनस सिक्स। अच्छा बैंडविड्थ क्या दे रखा है, देखो बैंडविड्थ को मैं यहाँ पे लेके आ गया ना, बैंडविड्थ क्या दे रखा है, ten into twenty into twenty into ten की पावर क्या, सिक्स। कैलकुलेट कर लीजिए, ये इससे काट दो, ये मल्टीप्लाई कर दो भाई। इसमें पूछिए बैंडविड्थ, बाइट में पूछिए बैंडविड्थ है ना, बाइट में पूछिए तो चालीस दूनी अस्सी, अस्सी दूनी एक सौ साठ, तो देखो चालीस दूनी अस्सी, अस्सी दूनी एक सौ साठ मतलब क्या, सोलह सौ। देखो सोलह सौ बिट्स आ गया तो ना, सोलह सौ बिट्स आ गया। तो आपकी किस बाइट पूछिए तो आठ से भाग दे दो इसको, बाइट में पूछिए तो आठ से भाग दो तो कितना हो जाएगा, है ना, बाइट में पूछिए तो आठ से भाग देने कितना हो जाएगा, दो सौ। राइट आंसर क्या होगा, दो सौ बाइट। राइट आंसर क्या होगा, दो सौ बाइट। तो देखो यहाँ पे हम कह रहे हैं कि हमारे पास में इस टाइप के अगर कोई भी क्वेश्चन आपके बनते हैं तो उसमें सॉल्यूशन करना बहुत आसान होता है, और ये जो सॉल्यूशन है ये आपका विद इन एक मिनट में हो जाता है, ठीक है। तो क्वेश्चन पढ़ने के बाद आप ये मत सोचा करो यार न्यूमेरिकल क्वेश्चन आ गया हम तो कर ही नहीं पाएंगे, ऐसा कुछ नहीं होता। मैं तो ये कह रहा हूँ न्यूमेरिकल क्वेश्चन जो है ना वो आपके इजीली सॉल्व भी हो जाते हैं और वहाँ पे नंबर कटने के चांसेस नहीं होते। बस थोड़ा सा कैलकुलेशन का ध्यान रख लेना, कैलकुलेशन मतलब प्रॉपर कैलकुलेशन कर लेना, ठीक है। कैलकुलेशन मिस्टेक करने का मतलब है कि आप कहीं ना कहीं पीछे पिछड़ रहे हो, तो कैलकुलेशन मिस्टेक मत करना, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। ये तो सारे मैंने सिखा रखे ना आपको कि माइक्रो, देखो मिली, माइक्रो, नैनो, पिको, ये सारी सारे के सारे कैलकुलेशन का मतलब मैंने सब कुछ आपको लिखवा रखा है ऑलरेडी नोट्स में, और यहाँ पे जो यूनिट्स हैं उन यूनिट्स को एक यूनिट में लेके चलना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, for the I triple E eight nought two point eleven MAC protocol for wireless, ठीक है, हमें पहले पता है तो एट नोट टू पॉइंट इलेवन होता है, वो आपके वायरलेस वाईफाई के लिए काम आता है। अच्छा, communication, which of the following statement is are true, ये सत्य कथन के बारे में बात कर रहे हैं। तो अगर at least three non overlapping channel are available for transmission, भाई सही बात है कि यहाँ पे आपके वाईफाई के अंदर कम से कम तीन नॉन ओवरलैपिंग चैनल आपके अवेलेबल होते हैं, किसके लिए, पूरा कवरेज करने के लिए, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, आरटीएस, आरटीएस मतलब request to send, CTS मतलब clear to send, RTS CTS mechanism is use for collision detection.
कोलिजन डिटेक्शन नहीं, कोलिजन अवॉइडेंस, डिटेक्शन नहीं होता, अवॉइडेंस होता है, कोलिजन अवॉइडेंस होता है। तो इसका मतलब ये क्या, ये तो गलत बात है, तो इसने रॉन्ग स्टेटमेंट दे दिया। Unicast frame are acknowledged, unicast frame are acknowledged. तो सीधी सी बात है, जब भी हम वायरलेस की बात करते हैं तो वायरलेस के अंदर हमें सेपरेट एक्नॉलेजमेंट भेजनी पड़ती है। राइट ऑप्शन क्या होगा, फर्स्ट और फर्स्ट और थर्ड इसका सही है, तो फर्स्ट और थर्ड इसका सही है, ठीक है। तो फर्स्ट और थर्ड क्या होगा, राइट होगा, है ना। क्या एटलीस्ट थ्री ओवरलैपिंग चैनल मैं करवा दूंगा इसको, मतलब लिखवा दूंगा पूरा कि अगर आप ये पॉइंट आपको नहीं लिखवाया तो लिखवा दूंगा, इसमें करके बता दूंगा आपको। थ्री थ्री ओवरलैपिंग चैनल चाहिए होते हैं आपको वायरलेस कम्युनिकेशन करने के लिए, तो आपको लिखवा दूंगा अगर नहीं करवाया तो, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन बात करते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है a bit stuffing, bit stuffing based frame, ये कह रहे हैं a bit stuffing based framing protocol use, bit stuffing based framing protocol बात कर रहे हैं, and eight bit, eight bit delimiter pattern. इसका मतलब है कि यहाँ पे आपको क्या दे रखा है, है ना, यहाँ पे क्या दे रखा है, फ्लैग, ये क्या दे रखा है, फ्लैग दे रखा है आपको। तो फ्लैग आपको ऑलरेडी दे रखा है। If the output bit streaming after stuff stuffing is, है ना, आउटपुट बिट स्ट्रीमिंग आपको दे रखी है, ये आउटपुट बिट बिट स्ट्रीमिंग है, इसका मतलब ये आउटपुट डेटा आपको दे रखा है। आउटपुट डेटा का मतलब है कि आपके पास में कोई एक डेटा था, आप पास कोई डेटा था, उसको हमने क्या किया, चेंज किया, उसके अंदर मतलब बिट स्ट्रीमिंग थ्रू चेंज किया, और उसके बाद जो आउटपुट डेटा है, उसके बाद जो आउटपुट डेटा है वो आपको दे रखा है। आउटपुट डेटा क्या दे रखा है, देखो zero one two three four five, one two three four five, zero zero one zero one. अच्छा, और यहाँ पे फ्लैग भी दे रखा है, देखो आपको फ्लैग भी पूछ लेना, तो फ्लैग भी दे रखा है आपको, और फ्लैग क्या दे रखा है, zero one two three four five six, one two three four five six और जीरो, ये आपको फ्लैग दे रखा है, आउटपुट डेटा दे रखा है। पूछा then the input bit string, string क्या होगी, ये कह रहा है कि इनपुट बिट स्ट्रिंग क्या होगी जो भेजी गई थी, ये तो आउटपुट क्या आउटपुट है जो भेजी गई है नेटवर्क में, तो इनपुट क्या थी जिसको हमने आउटपुट में चेंज किया। तो सीधी सी बात है, जब आउटपुट में आपने चेंज किया था तो आप यहाँ पे कह पा रहे हो कि अगर छः टाइम वन है, अगर फ्लैग में सिक्स टाइम वन है, तो आपको ध्यान रखना है कि हमने बिट स्टफिंग केस में सिक्स टाइम वन में हमने पढ़ा था कि पांच बार वन आने के बाद हमें जीरो लगाना है लगाना है। तो इसका मतलब है इनपुट फ्रेम में, इनपुट फ्रेम में जब पांच बार वन आया था, one two three four five, अगर फाइव टाइम वन आया था तो उसके बाद एक जीरो इसलिए लगाया गया है कि हमारे पास में जो पर्टिकुलर फ्रेम है वो क्या नहीं बन पाए, फ्लैग ना बन पाए। तो इसका मतलब है कि यहाँ पे एक जीरो, एक जीरो स्टफ किया गया था, इस जीरो को हटा दो, ये आपकी इनपुट बन जाएगी। तो इनपुट क्या बन जाएगी, zero one two three four five zero one zero. Right answer क्या होगा, what is right answer, one two three four five, B is the right answer, B is the right answer, है ना।
ठीक है, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा, बीस का सही आंसर होगा। आगे चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। अगला क्वेश्चन ये कह रहा है, देखो पॉइंट समझो। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, ये कह रहा है consider a LAN with four node. ये कह रहे हैं कि आपकी एक लैन है जिसमें चार नोड है। नोड की बात कर रहे हैं, एस वन नोड है, एस टू नोड है, एस थ्री नोड है, एस फोर नोड है। Time is divided into fixed size slot. इसका मतलब है कि आपके स्लोटेड, स्लोटेड अलोहा की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? स्लोटेड अलोहा की। And a node can begin it transmission only at the beginning of the slot. तो स्लोटेड अलोहा हमने समझा था कि स्लोटेड अलोहा केस में क्या होता है भाई, सारे के सारे स्टेशन को फिक्स टाइम स्लॉट में डिवाइड होते हैं। तो जो भी आपके स्टेशन होते हैं उन सबका एक फिक्स टाइम स्लॉट है, और वो क्या करते हैं, वो आप टाइम स्लॉट मतलब होता है जैसे सपोज करो दस बजे ट्रांसमिट कर सकते हैं, या दस बजे के सपोज करो पाँच मिनट पे ट्रांसमिट कर सकते हैं, या दस बजे सपोज करो दस मिनट पे ट्रांसमिट कर सकते हैं। तो इसका मतलब फिक्स टाइम स्लॉट पे ही ये सारे के सारे स्टेशन ट्रांसमिट कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद कह रहे हैं a collision is said to have occurred if more than one node transmit in the same slot. Same slot इसका मतलब है कि वही आपको सारी की सारी, वही सारी की सारी कहानी आपको यहाँ पे समझा रहा है जो हमने स्लोटेड अलोम पढ़ी थी। स्लोटेड अलोम में समझा था कि एक से ज़्यादा स्टेशन यहाँ पे ट्रांसमिट कर सकते हैं, बट एक फिक्स टाइम स्लॉट पे ट्रांसमिट, भैया तो स्टेशन दस बजे अपना ट्रांसमिशन स्टार्ट करेंगे, या दस बज के पाँच या दस बज के दस, इन्हीं टाइम पे स्टार्ट कर सकते हैं, बाकी टाइम पे स्टार्ट नहीं कर सकते, ठीक है। अच्छा, उस बाद कह रहे हैं कि आपके अगर एक से ज़्यादा स्टेशन अगर एक साथ ट्रांसमिट कर देते तो कोलिजन हो जाएगा, हमें पहले से पता है, है ना, तो ज्ञान मत पहले हमें पता है। द प्रोबेबिलिटी, देखो the probabilities of generation of a frame in time slot by S one, S two, S three, S four are. अब देखो S one, S two, S three, S four की प्रोबेबिलिटी है, इसका मतलब ये, ये कह रहे हैं कि मैं दस परसेंट, एस वन कह रहा है कि मैं दस परसेंट चांस है कि मैं किसी टाइम स्लॉट पे ट्रांसमिट करूंगा, एस टू कह रहा है कि मेरा बीस परसेंट चांस है मैं ट्रांसमिट करूंगा, एस थ्री कह रहा है मेरा तीस परसेंट चांस है, और एस फोर कह रहा है मेरा चालीस परसेंट चांस है मैं ट्रांसमिट करूंगा, ठीक है। अच्छा, अब ये कह रहा है the probability of sending a frame in first slot without any collision by any of these four station. ये कह रहा है कि आपके चार स्टेशन में से कोई भी स्टेशन, कोई भी स्टेशन डेटा ट्रांसमिट करे तो क्या प्रोबेबिलिटी है कि आपके कोलिजन अकर ना हो। ये क्वेश्चन कहना चाह रहा है, समझे क्वेश्चन, है ना, समझे। अब इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि हमारे पास में इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से समझो। देखो वैसे तो क्वेश्चन लेंदी क्वेश्चन है, थोड़ा सॉल्यूशन में भी थोड़ा सा यहाँ पे चीज़ें लेंदी चलती है। तो देखो यहाँ मैं कह रहा हूँ कि हमारे पास में चार स्टेशन है।
हमारे पास में चार स्टेशन है। चार स्टेशन कौन कौन से भाई? S one, S two, S three, S four, ठीक है। तो सबसे पहले मैं कह रहा हूँ कि हमारे पास में जो चार स्टेशन है उसमें कह रहा हूँ एस वन है वो क्या जीरो परसेंट वन प्रोबेबिलिटी के साथ ट्रांसमिट करेगा। इस साथ इसका मतलब नहीं किससे करेगा? देखो ये तो ट्रांसमिट करने की प्रोबेबिलिटी है, और नो की, नो की प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी? जीरो पॉइंट है ना, जीरो पॉइंट वन जो प्रोबेबिलिटी है दस परसेंट चांस में ट्रांसमिट करेगा तो नब्बे परसेंट चांस में नहीं करेगा। अच्छा, उसके बाद मैं कह रहा हूँ स्टेशन जो एस टू है, स्टेशन एस टू है वो जीरो पॉइंट टू मतलब बीस परसेंट चांस में ये ट्रांसमिट करेगा, तो नहीं कितने परसेंट चांस में करेगा? नो कितने परसेंट करेगा? अस्सी परसेंट चांस में नहीं करेगा, ठीक है। अच्छा, उसके बाद मैं कह रहा हूँ कि स्टेशन जो थर्ड है, स्टेशन थर्ड है वो क्या जीरो पॉइंट थ्री परसेंट चांस में तो ट्रांसमिट करेगा, नहीं कितने में करेगा? नो, नहीं कितने में करेगा? Zero point seven, zero percent seven chance में ट्रांसमिट नहीं करेगा। अच्छा, नेक्स्ट मैं कह रहा हूँ कि स्टेशन फोर है, स्टेशन फोर है वो जीरो परसेंट फोर तो प्रोबेबिलिटी ट्रांसमिट करेगा, तो नहीं का मतलब नहीं कब करेगा? जीरो परसेंट सिक्स। यहाँ तक तो कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। यहाँ पे मैं लिखा है कि किस किस प्रोबेबिलिटी के साथ ट्रांसमिट करेगा और किसके साथ वो नहीं करेगा। अच्छा, अब मैं कह रहा हूँ कि सबसे पहले देखो, सबसे पहले मैं कह रहा हूँ कि मान के चलो स्टेशन एस वन ट्रांसमिट करता है। अगर स्टेशन एस वन ट्रांसमिट करता है तो स्टेशन एस वन ट्रांसमिट करने के केस का मतलब है कि यहाँ पे मैं कह रहा हूँ कि स्टेशन एस वन तो क्या होगा, जीरो परसेंट वन प्रोबेबिलिटी के साथ ट्रांसमिट है ना। स्टेशन अगर एस वन ट्रांसमिट करता है तो जीरो पॉइंट वन प्रोबेबिलिटी के साथ तो स्टेशन ट्रांसमिट कर देगा, ठीक है। मैं कह रहा हूँ सबसे पहले एस वन ट्रांसमिट करता है, कोलिजन नहीं होना चाहिए। अगर कोलिजन नहीं होना चाहिए तो बाकी की प्रोबेबिलिटी क्या हो कि वो ट्रांसमिट ना करे। तो मैं कह रहा हूँ स्टेशन एस वन अगर ट्रांसमिट करता है तो उस टाइम पे स्टेशन एस टू की प्रोबेबिलिटी क्या होनी चाहिए कि वो ट्रांसमिट ना करे। इसका मतलब उसकी प्रोबेबिलिटी नहीं की होनी चाहिए था ना, उसकी नहीं की प्रोबेबिलिटी होनी चाहिए। अगर एस वन ट्रांसमिट करता है, एस वन की ट्रांसमिट, अगर एस वन की प्रोबेबिलिटी यस है, मैं ये कह रहा हूँ ये यस है सारे, ये यस है, ये सारे क्या है, यस है, इसका मतलब ट्रांसमिट कर रहे हैं, यस। एस वन जब ट्रांसमिट कर रहे हैं और कोलिजन नहीं के केस में ना तो एस टू करना चाहिए, ना कौन, ना एस थ्री करना चाहिए, मतलब एस थ्री कब ना होना चाहिए, और ना एस फोर करना चाहिए, एस फोर कब क्या होना चाहिए, होना चाहिए। तो ये तो ये तो प्रोबेबिलिटी हुई स्टेशन एस वन की। ये तो प्रोबेबिलिटी किसकी है, स्टेशन एस वन की है कि स्टेशन एस वन ट्रांसमिट कर रहा है और उस टाइम पे बाकी कोई भी ट्रांसमिट नहीं कर रहा। तो कैलकुलेट कर लो, प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट कर लो कितनी आ गई। अरे मल्टीप्लाई करो, फास्ट करो। देखो आठ एकम आठ और सात छः बयालीस, बयालीस गुना आठ कर लो। अरे बयालीस सात छः कितना, तीन सौ, तीन सौ छत्तीस। सही कैलकुलेट करना, गलत मत करवा देना। तीन सौ छत्तीस।
तीन सौ छत्तीस। कितने के बाद, कितने के बाद पॉइंट लगाऊं? एक दो तीन चार, चार के बाद पॉइंट लगाओ तो तीन वैल्यू एक जीरो लगा दो, एक जीरो लो फिर पॉइंट लगा दो। ये ये पहले एस वन स्टेशन की प्रोबेबिलिटी है कि एस वन स्टेशन ट्रांसमिट करें और बाकी स्टेशन ट्रांसमिट ना करें विदाउट कोलिजन, है ना, कोलिजन नहीं होना चाहिए, ये साफ साफ मेंशन है। एस टू पे आ जाओ। अब देखो नेक्स्ट एक बार समझ लो फिर नोट डाउन कर लेना यार, टाइम दूंगा आपको। एस टू पे आ जाओ। एस टू स्टेशन ट्रांसमिट करें, इसका मतलब एस टू स्टेशन की प्रोबेबिलिटी यस होनी चाहिए। एस टू, एस टू की मतलब क्या, एस टू की तो जीरो पॉइंट टू यस होनी चाहिए और बाकी सबकी क्या नो होनी चाहिए। तो बाकी सबकी नो की मतलब इसकी जीरो पॉइंट नाइन होनी चाहिए, इसकी जीरो पॉइंट नाइन होनी चाहिए, इसकी कितनी जीरो पॉइंट सेवन होनी चाहिए, इसकी कितनी जीरो पॉइंट सिक्स होनी चाहिए। इसको मल्टीप्लाई कर लो, इसको मल्टीप्लाई करो। देखो सात छंग बयालीस और नौ दूनी अठारह, अठारह गुना बयालीस करो, कितना आ गया सात सौ, सात सौ छप्पन। अब देखो सात सौ छप्पन आ रहा है, इसका मतलब क्या करो, एक दो तीन चार, चार के बाद चार के बाद आप पॉइंट लगाना, एक जीरो और लगा दो, एक जीरो और लगा दो, ठीक है। तो station S two successful transmit कर पा रहा है, station S two successful transmit कर पा रहा है विद प्रोबेबिलिटी क्या, विद प्रोबेबिलिटी पी के साथ। बाकी स्टेशन कोई भी ट्रांसमिट नहीं कर पा रहे। तो बाकी स्टेशन की प्रोबेबिलिटी क्या है, one minus P, one minus P, one minus P. भाई ये जो प्रोबेबिलिटी लेके चल रहा है ये पी है और ये क्या वन माइनस पी है, ये पी है, ये वन माइनस पी है, ये पी है, ये वन माइनस पी है। ये मैंने बहुत अच्छे से सिखा रखा है कि प्रोबेबिलिटी पी, देखो प्रोबेबिलिटी पी के साथ तो ट्रांसमिट करता है और वन माइनस पी के साथ क्या नॉट ट्रांसमिट। तो ये सारी सारी कहानी वही लिख रखी है आपके सामने। अच्छा अगले स्टेशन पर जाओ, station S three, station S three transmit कर रहे हैं। अच्छा स्टेशन एस थ्री ट्रांसमिट कर रहे हैं तो स्टेशन एस थ्री यस होना चाहिए भाई, यस होना चाहिए, इसका मतलब क्या जीरो पॉइंट थ्री, इसका तो यस होना चाहिए और बाकी सबका क्या होना चाहिए नो। इसका नो का मतलब क्या जीरो पॉइंट नाइन, इसका नो का मतलब क्या जीरो पॉइंट एट, इसका नो का मतलब क्या जीरो पॉइंट सिक्स। मल्टीप्लाई कर दो, मल्टीप्लाई करो, देखो छः तीन अठारह और नौ अट्ठी बहत्तर, फिर नाइन मल्टीप्लाई एट और थ्री मल्टीप्लाई सिक्स एट। देखो शॉर्टकट का मतलब है कि जल्दी सोल्व करो, इन दो को कर लो, इन दो को कर लो, फिर सात कर लो, ठीक। कितना आ जाएंगे वन वन टू नाइन सिक्स, ठीक है। कितने आ रहे हैं, सही कैलकुलेट करो, गलत मत करवा देना।
ठीक है, अब देखो नेक्स्ट स्टेशन की बात करते हैं एस फोर की। किसकी बात करते हैं? एस फोर की। अगला स्टेशन है S four. S four transmit कर रहे हैं, इसका मतलब एस फोर ट्रांसमिट कर रहा है विद प्रोबेबिलिटी कितने? ट्रांसमिट कर तो जीरो पॉइंट फोर, इस कितने? जीरो पॉइंट फोर प्रोबेबिलिटी है। बाकी नहीं कर रहे, बाकी नहीं कर रहे, इसका मतलब क्या? जीरो पॉइंट नाइन है, इसकी क्या है? जीरो पॉइंट एट है, और इसकी क्या है? जीरो पॉइंट सेवन है। जीरो पॉइंट एट है, जीरो पॉइंट सिक्स है, जीरो पॉइंट सेवन है। बताओ भाई कितना आ रहा है? दो हज़ार सोलह, सात सौ अट्ठाईस और नौ अट्ठी बहत्तर, तो मैं कह रहा हूँ दो हज़ार सोलह, तो मतलब इन सबके आगे पॉइंट लगा रखा है। अब क्या करो, इन सब की प्रोबेबिलिटी जोड़ दो, इन सब की प्रोबेबिलिटी जोड़ दो, आपके सामने रिजल्ट आ जाएगा। कितनी आ रही है? जोड़ दो भाई, कितनी आ रही है? सारी सारी प्रोबेबिलिटी जोड़ के बताओ। पॉइंट तो आएगा, point four four zero. Answer match हो रहा है क्या? आंसर मैच हो रहा है? What is right answer? अच्छा ईमानदारी से बताओ कितने स्टूडेंट का सही है? सही बताना, झूठ मत बोलना। ऑनलाइन ऑफलाइन किसी स्टूडेंट का सही है? अरे क्वेश्चन छोड़ने का मतलब कर ट्राई तो करोगे, घर पे जाके ट्राई नहीं किया, मतलब यहाँ पे नहीं किया, घर पे जाके किया होगा यार। चलो ठीक है छोड़ दिया यार, लेंथी क्वेश्चन लग रहा था। हम्म, ओके डन। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास जो पर्टिकुलर क्वेश्चन था, तो इस क्वेश्चन का एक बार सॉल्यूशन आप लिख लीजिए, अगर आपको नहीं आता तो एक बार थोड़ा सॉल्यूशन लिख लीजिए। तो यहाँ पे सिंपल सी बात है, क्वेश्चन के अंदर जो लैंग्वेज थी उस लैंग्वेज के अकॉर्डिंग हमने सॉल्यूशन स्टार्ट किया। और यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि यहाँ पे station S one, station S two, station S three, station S four, है ना, कोई भी स्टेशन ट्रांसमिट कर रहे हैं तो हमारे पास में चारों स्टेशन के ट्रांसमिशन के केस में क्या प्रॉपर्टी है कि यहाँ पे किसी भी स्टेशन का डेटा कोलाइड ना हो। ना इस, इस टाइप के क्वेश्चन को सोल्व करना बहुत इजी सा कंसेप्ट के साथ होता है, लेकिन हाँ ये अगर क्वेश्चन इस टाइप का क्वेश्चन देगा तो आपसे एक स्टेशन पूछेगा। ठीक है, अगर आपके मेन एग्जाम में बाई चांस आपको देगा तो आपको चारों स्टेशन की ना पूछ के आपको एक स्टेशन की प्रोबेबिलिटी पूछेगा। ये क्या पूछेगा कि स्टेशन एस टू की, स्टेशन एस टू की क्या प्रोबेबिलिटी है कि स्टेशन एस टू के द्वारा ट्रांसमिट किया गया डेटा बिना किसी कोलिजन के सक्सेसफुली ट्रांसमिट हो जाएगा। तो स्टेशन अगर एस टू के अकेले पूछ ले तो कितनी है, है ना, पॉइंट जीरो सेवन फाइव सिक्स, ये स्टेशन एस टू की प्रोबेबिलिटी है कि स्टेशन एस टू का डेटा बिना किसी कोलिजन के डेस्टिनेशन तक पहुँच पा रहा है। ठीक है, तो इस टाइप से हम बाकी स्टेशन की भी प्रोबेबिलिटी चेक कर सकते हैं। और अगर ओवरऑल पूछे तो ये मैक्सिमम आ गया, इससे बाहर तो क्या ही पूछेगा, है ना। स्लोटेड अलॉ में सबसे डिफिकल्ट, सबसे टफेस्ट क्वेश्चन है वो ये पूछता है।
इससे बाहर तो क्या ही पूछेगा फिर, और बताओ क्या कंसेप्ट बचता है उसमें, कंसेप्ट नहीं बचता कुछ, बाकी सारे इजी इजी जो कंसेप्ट है वो आपको वैसे लिखवा रखे। आगे चलें, एक बार आप प्रोसीजर समझ लो, उसके बाद घर से कर लेना आराम से, ठीक है। प्रोसीजर समझ में आ गया, बताओ। हाँ, ये the pro, देखो the probability of sending a frame in first slot, first slot तो पहली बार, इसका मतलब पहले टाइम स्लॉट पे, पहले टाइम स्लॉट पे, किसी भी टाइम स्लॉट पे कोई क्या फर्क पड़ता है उससे, उससे क्या फर्क पड़ता है, क्योंकि चारों स्टेशन ले लिया, first slot without any collision सबको ले लिया, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जस्ट ये एक लैंग्वेज है, हाँ लैंग्वेज है, आपसे लैंग्वेज के रूप में लिख दिया इसने। बाकी किसी भी टाइम स्लॉट के अगर बारे में पूछ रहे हो तो एक ही बात है, किसी भी टाइम स्लॉट पे ट्रांसमिट करने के अंदर जो आपके केस होता है वो यही होता है। भाई सिंपल सी बात है, हमारे पास में चार स्टेशन है, तो चार स्टेशन के बेस पे हम कह रहे हैं कि यहाँ पे आपको सारे के सारे स्टेशन की अलग अलग प्रोबेबिलिटी दे रखी है कि ये, ये प्रोबेबिलिटी है कि स्टेशन ट्रांसमिट करेंगे, और अगर नहीं करेंगे तो नहीं का मतलब क्या, अगर दस परसेंट केस में ट्रांसमिट करेगा तो नब्बे परसेंट केस में क्या नहीं करेगा। भाई zero point zero point one का मतलब समझते हो ना, जीरो पॉइंट वन मतलब क्या होता है, देखो प्रोबेबिलिटी है, इसका मतलब क्या, दस परसेंट केस में ट्रांसमिट करेगा, नब्बे परसेंट केस में नहीं करेगा, बस उसी के बेस पे क्वेश्चन सोल्व करना था, बहुत ईजी क्वेश्चन था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन आपको कह रहा है कि यहाँ पे आपको दिया है host A, host A on T C P I P I P T C P I P I P V four है ना, V four network A, send an I P datagram D, I send an I P datagram D to host B. अच्छा, एक I P datagram D है, इसका मतलब ये डेटाग्राम का नाम दे दिया इसने, ये ए से बी के बीच भेज रहा है, है ना। अज्यूम, इसका मतलब है कि ये जो ए और बी है वो घुमाने की लैंग्वेज है, जस्ट आपके दो आपके क्या है होस्ट है और उनके बीच में डेटा ट्रांसमिट हो रहा है D. Assume that no error occur during the transmission, इसका मतलब है कि जब आपका जो डेटा पैकेट डी, जब आपका पैकेट जब ट्रांसमिट हो रहा है तो उस टाइम पे किसी भी टाइप की कोई एरर नहीं आती। व्हेन डी रीच बी, इसका मतलब है कि ए से बी के बीच, देखो सीधी सी बात है, ए से बी के बीच, ए होस्ट है और ये कौन सा है, ये बी होस्ट है, ए से बी के बीच, इसको मैं कह रहा हूँ ए है, इसको मैं कह रहा हूँ क्या बी है, और यहाँ पे डेटा क्या ट्रांसमिट किया जा रहा है डी है। अच्छा, उसको कह रहा है मे, ये कह रहा है which of the following I P I P field may be different from that of the original datagram D. ये कह रहा है इनमें से कौन सी जो आपकी IT field है वो डिफरेंट मिल सकती है जब वो बी पे पहुंचेगा।
बताओ भाई। टीटीएल चेकसम क्या भाई सीधी सी बात है, हम, हम यहाँ पे कह रहे हैं कि हमारे ए से बी के बीच भेज रहे हैं, ए से बी के भेज रहे हैं, तो सीधी सी बात है टीटीएल भी चेंज मिलेगी, टीटीएल मतलब एक कम होकर मिलेगी, चेकसम भी चेंज होगा, टीटीएल चेक चेंज होगा, चेकसम चेंज होगा। और हमें नहीं पता भाई कैसे भेजा है बीच में, हमें तो नहीं पता यार उसने फ्रेगमेंट किया कि नहीं किया। अगर फ्रेगमेंट किया है तो फ्रेगमेंट ऑफसेट चेंज मिलेगा। भाई हमें पता थोड़ी है, हम नहीं पता तो हम क्या कह सकते हैं, हम तो कह सकते हैं चेंज हो सकता है भाई फ्रेगमेंट। क्या क्यों एरर होता है तब फ्रेगमेंट ऑफसेट चेंज होता है, एरर का फ्रेगमेंट ऑफसेट कोई लेना देना नहीं है, है ना। चेंज होगा बीच में नेटवर्क के अंदर अगर कैपेसिटी नहीं है तो चेंज करेंगे भाई। सीधी सी बात है, ए से बी के बीच भेज रहे हैं, डेटा बी भेज रहे हैं, हमें क्या पता है बीच का नेटवर्क कैसे है, हमें उससे क्या मतलब है ना। क्वेश्चन को मुझे पता था कि आप ऐसी मिस्टेक करोगे, I know बहुत अच्छे से very well, I know very well आप ऐसी मिस्टेक करोगे। भाई सीधी सी बात है, टीटीएल चेंज होता है ये पता है आपको, चेकसम चेंज होता है ये आपको बहुत अच्छे पता है। अब फ्रेगमेंट ऑफसेट की बारी आती है, तो सीधी सी बात है हमें पता ही नहीं यार नेटवर्क के अंदर जो यहाँ पे बीच में जब नेटवर्क, हमें उस बीच के नेटवर्क का क्या पता, तो अगर बीच के नेटवर्क की मैक्सिमम ट्रांसफर यूनिट अगर कम हुई तो चेंज होगा, तो हमें नहीं पता, इसका मतलब हमें तो पता है, हम तो कह सकते हैं ना चेंज हो सकता है, तो इसका मतलब क्या, सभी, मतलब सभी। ऑल। कौन कह रहा है क्वेश्चन गलत था? ये तो यार टाइपिंग वाला बेचारा रात को रात रात भर टाइप करता है, ये ऐसे कर दो उसको, उससे तो क्या ही फर्क पड़ रहा है। नहीं, सही होने की प्रोबेबिलिटी आपकी, इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा था, क्योंकि ऑप्शन एक ऑप्शन ऐसा, अगर ऐसा ऑप्शन को दूसरा मैच कर रहा है क्या फिर, तो राइट आंसर क्या होगा, D is the right answer. देखो मैं अब भी आपको कह रहा हूँ कि जब भी आप कोई भी क्वेश्चन सोल्व करो ना उसमें यूनिवर्सल दिमाग लगाओ। भाई हमें ए और बी के डेट, बीच डेटा में हम, हमें क्या पता, हम कह ही नहीं सकते, और नहीं कह सकते इसका मतलब हम कह सकते हैं कि फ्रेगमेंट ऑफसेट भी चेंज हो सकता है अगर उस नेटवर्क के बीच में मैक्सिमम ट्रांसफरेबल यूनिट अगर कम हुई तो, ठीक है। तो आपको ये चीज ध्यान रखना है। तो इसका क्या, D is the right answer. लो भाई अगला क्वेश्चन लो, क्या हो गया, गलत हो गया, सही कर लो। तो देखो क्वेश्चन कह रहा है if IP router with maximum transferable unit MTU, आपको एमटीयू पहले दे रखा है, एक आईपी राउटर है जिसके एमटीयू आपको दे रखा है, और एमटीयू क्या है 1500 बाइट, आपको एमटीयू दे रखा है 1500 बाइट। तो मैं लिख देता हूँ आपको, जगह नहीं लिखने की, तो यहाँ पे दे छोटे छोटे अक्षर में लिख देता हूँ। एमटीयू आपको तो क्या दे रखा है 1500 बाइट, ठीक है। अच्छा receive IP packet size, packet की साइज आपको दे रखी है, देखो पैकेट की साइज है चौ-, चौवालीस सौ, इसका मतलब डबल फोर जीरो फोर, तो आपको पैकेट है, पैकेट जो है वो कितना है, पैकेट कितना है डबल फोर जीरो फोर, ये पैकेट की साइज है, ठीक है। विद आईपी हेडर लेंथ, देखो आईपी हेडर लेंथ इसका मतलब 20 बाइट, तो यहाँ पे अगर इसकी मैं बात करूँ तो इसमें डेटा कितना होगा, डेटा कितना होगा फोर थ्री फोर थ्री एट फोर, सही बात है, प्लस बीस, ये क्या डेटा और ये क्या हेडर, सही बात है ना। अब देखो इसको भी, इसको भी क्या करो, साथ साथ तोड़ लो। चौदह सौ अस्सी क्या होगा डेटा और बीस क्या होगा हेडर। अच्छा, उस the value of value of relevant field in the header of the third IP, third IP fragment. देखो तीसरे आईपी फ्रेगमेंट के बारे में पूछ रहे हैं, तीसरा आईपी जो फ्रेगमेंट उसके बारे में पूछ रहे हैं। तो देखो तीसरे आईपी फ्रेगमेंट्स के बारे में पूछ रहे हैं generated by the router of this packet. तो मैं कह रहा हूं कि यहाँ पे अब इस क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए मैं आपको सेपरेटली पूरा बता देता हूँ। देखो यहाँ पे पैकेट क्या कह रहे हैं, पैकेट की साइज क्या है भाई, डबल फोर जीरो फोर, ये तो पैकेट है। और डबल फोर जीरो फोर को अगर मैं तोड़ना चाहूँ तो भाई तैंतालीस सौ चौरासी तो क्या है डेटा है, तैंतालीस चौरासी क्या है डेटा है, प्लस बीस क्या है हेडर है, बीस क्या है, ठीक है, बीस बाइट का हेडर है और तैंतालीस सौ चौरासी क्या है डेटा है। अच्छा उसके बाद कह रहा है मैक्सिमम ट्रांसफरेबल यूनिट, इसके बाद एम टी यू दे रखा है आपको, एम टी यू दे रखा है, और एम टी यू क्या कह रहे हैं पंद्रह सौ बाइट, इसका मतलब क्या है चौदह सौ अस्सी बाइट क्या डेटा और बीस बाइट क्या हेडर, ठीक है, डन। अच्छा भाई हमें पता है कि यहाँ पे जो आपका पैकेट है उसकी साइज ज़्यादा है तो उसको फ्रेगमेंट में तोड़ के ही भेजना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, फ्रेगमेंट में तोड़ के भेजेंगे। और जब फ्रेगमेंट में तोड़ने की बात आती है तो सीधी सी बात है एक फ्रेगमेंट के अंदर हम चौदह सौ अस्सी बाइट डेटा भेज सकते हैं। और डेटा कितना भेजना है, चौवालीस सौ चौरासी, सॉरी तैंतालीस सौ चौरासी। अब सीधी सी बात है एक फ्रेगमेंट में हम कितना डेटा भेज रहे हैं, चौदह सौ, तो ये तो लगभग थोड़ा सा कम, मतलब दो तीन फ्रेगमेंट, तीन ही फ्रेगमेंट होंगे। देखो चौदह सौ अस्सी, तो चौदह सौ अस्सी को मल्टीप्लाई करेंगे दो सौ कितना हो जाएंगे भाई, चौदह सौ अस्सी, चौदह सौ अस्सी कितना, देखो सपोज करो पहले फ्रेगमेंट में भेज दिया चौदह सौ अस्सी, दूसरे फ्रेगमेंट में कितना भेज दिया चौदह सौ अस्सी, कितने हो गए भाई टू नाइन सिक्स जीरो। अच्छा इतना हमने भेज दिया, कितना बच गया अब देखो कल कितना बच गया तैतालीस सौ चौरासी माइनस कितना टू नाइन सिक्स जीरो, ये कितना हो गया फोर, ये कितना हो गया टू, ये कितना हो गया एक वो ले लो तेरह फोर, और ये कितना हो गया वन, चौदह सौ चौबीस डेटा बच गया लास्ट में। तो लास्ट में कितना भेजेंगे चौदह सौ चौबीस भेजेंगे, है ना। लास्ट थर्ड के बारे में बात कर रहे हैं तो थर्ड में क्या आएगा, देखो डेटा जो थर्ड में भेजेंगे डेटा है, ये क्या है, ये डेटा है। अच्छा अच्छा अब यहाँ पे मैं कह रहा हूँ थर्ड में इतना डेटा भेजेंगे, इसके साथ अगर अब पूछा क्या है उसके अकॉर्डिंग देखेंगे, अगर हेडर की बात करेगा तो बीस बाइट का पे हेडर भी होगा और साथ में क्या होगा बीस का क्या होगा हेडर भी होगा, ठीक है। अब तीन ही हमारे पास फ्रेगमेंट बनेंगे और तीन फ्रेगमेंट में इस थर्ड फ्रेगमेंट की बात कर रहा है, इस थर्ड की बात कर रहा है, तो थर्ड फ्रेगमेंट के अंदर जो डीएफ की वैल्यू क्या होगी और एमएफ की वैल्यू क्या होगी, ठीक है, अब मेरे हिसाब से शायद इसका आंसर आ जाएगा आपको। तो भाई इसका देखो, अच्छा अभी कह रहे हैं डेटाग्राम लेंथ पूछ रहे हैं, तो भाई सीधी सी बात है, ये जो, ये जो डेट, ये जो आपका पर्टिकुलर 1424 है, किसकी, किसकी साइज है, डेटा की साइज है, और 20 बाइट का हेडर, हेडर ऐड करने के बाद इसके, इसका डेटाग्राम कितना बन जाएगा, 1444 है ना। डेटाग्राम पूछे 1444, क्योंकि हेडर भी लगाना है, ठीक है। डेटा, डेटा को पूछे क्या, do not fragment, अच्छा जीरो, हाँ फ्रेगमेंट क्या हो ना, जीरो होगा। अच्छा अब देखो, अब आगे देखो भाई, आपके पास दो चीज़ निकल के आ गई, एक तो जो डेटाग्राम लेंथ है वो 1444 आ गई, एक एम एफ वैल्यू जीरो आ गई। तो देखो एम एफ वैल्यू जीरो यहाँ पे है, ये रही एम एफ वैल्यू जीरो यहाँ पे है, दो जगह है। दो ऑप्शन तो हटा दो, ये तो हटा दो डायरेक्टली, इसको हटा दो, इसको हटा दो, ठीक है, दो ऑप्शन को तो आप हटा दो क्योंकि ये तो हो ही नहीं सकते। अच्छा इनमें देखो, इनमें डेटाग्राम लेंथ पूछ रहे हैं, डेटाग्राम लेंथ 1424 हो गया, 1444 होगी। देखो डेटाग्राम मतलब होता है कि उसके अंदर हेडर भी सम्मिलित है, हेडर भी सम्मिलित है, तो इसका मतलब क्या होगा 1444, इसका मतलब ये होगा। और अगर फ्रेगमेंट ऑफसेट की बात करोगे तो फ्रेगमेंट ऑफसेट भी निकाल लेना। और फ्रेगमेंट ऑफसेट कैसे निकालोगे, फ्रेगमेंट ऑफसेट कैसे निकालोगे, ये जो, ये जो पर्टिकुलर वैल्यू है, ये जो पर्टिकुलर वैल्यू है इसके अंदर क्या दोगे, 8 का भाग दे दो, ये फ्रेगमेंट ऑफसेट आ जाएगा। भाग दो भाई, आठ सोलह आठ तीय, आठ तीय चौबीस, कितना बच गया पाँच, तो आठ सातू छप्पन, ये फ्रेगमेंट ऑफसेट आ गया, ये आपका फ्रेगमेंट ऑफसेट आ गया। तो ये आपको निकालना बहुत अच्छे से सिखा रखा है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, A is the right answer, ठीक है। तो ये आपको कैलकुलेट करना बहुत अच्छे से सिखा रखा है, तो अगर आपका मिस्टेक बाई मिस्टेक अगर आपका गलत हुआ है तो सोल्व कर लीजिए। देखो सीधी सी बात है, सिलेक्शन का मेन टारगेट, सिलेक्शन का मेन जो कंसेप्ट होता है ना वो यहीं से होता है कि आपने जो मिस्टेक की है उसको एनालिसिस कर लो, बस आपका सिलेक्शन हो जाएगा। मिस्टेक अगर आपसे हुई है तो उसी पे एनालिसिस करो, ठीक है, डन। आगे चलो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहे हैं यहाँ पे, ये कह रहे हैं कि consider the following three statement about link state and distance vector routing protocol. ये कह रहे हैं कि आपके लिंक स्टेट, ये कह रहे हैं लिंक स्टेट और डिस्टेंस वेक्टर राउटिंग जो प्रोटोकॉल है उनके बारे में आपसे तीन स्टेटमेंट दे रहे हैं, और तीन स्टेटमेंट के बारे में आपसे कह रहे हैं ठीक है, for a large network with 500 network node and 400 link, ठीक है, 4000 है ना, फाइव, 500 तो नेटवर्क के बारे में बात कर रहे हैं और four thousand, 4000 लिंक के बारे में बात कर रहे हैं। उसके बाद कह रहा है the com-, the computational overhead in link state protocol is, is higher than the distance vector protocol. ये ट्रू पूछ रहे हैं, फॉल्स पूछ रहे हैं, करेक्ट पूछ रहे हैं, करेक्ट मतलब ट्रू पूछ रहे हैं। तो ट्रू पहले स्टेटमेंट कह रहे हैं the computational overhead in link state protocol is higher than the distance vector protocol. सही बात है। अरे लिंक स्टेट के अंदर जो कंप्यूटेशनल ओवरहेड होती है वो ज्यादा होती है कम होती है? भाई डिस्टेंस वेक्टर कंपैरिजन में लिंक स्टेट में कंप्यूटेशनल ओवरहेड ज्यादा होती है कम होती है? ज्यादा होती है। क्यों? क्योंकि किसी भी राउटर के पास बाकी सभी राउटर टेबल आ जाती है। भाई डिस्टेंस वेक्टर के अंदर सिर्फ और सिर्फ नेबर राउटर टेबल भेजते हैं, जबकि लिंक, जबकि लिंक स्टेट राउटर के अंदर सभी राउट टेबल भेजते हैं। तो बिल्कुल भाई कंप्यूटेशनल ओवरहेड इसमें बढ़ जाता है, तो ये सही स्टेटमेंट है। Distance vector protocol with split horizon, ये ध्यान रखना, स्प्लिट होरिजन की बात कर रहे हैं, डिस्टेंस वेक्टर प्रोटोकॉल और साथ में split horizon. Avoid persistent routing, routing loops, बिल्कुल सही बात है कि डिस्टेंस वेक्टर जो प्रोटोकॉल होता है अगर वो स्प्लिट होरिजन को यूज करता है तो उस टाइम पे आपके काउंट टू इन्फिनाइट जो कंसेप्ट है वो आपका अवॉइड हो जाता है, इसका मतलब वो लूप में नहीं फंसेगा फिर, ठीक है। तो हम कह रहे हैं कि अगर डिस्टेंस वेक्टर राउटिंग एल्गोरिथम अगर स्प्लिट, स्प्लिट होरिजन को यूज करता है तो हाँ ठीक है, वो आपके लूप में नहीं फंसेगा। But not in link state protocol, but not in link state. अरे लिंक स्टेट प्रोटोकॉल का तो कोई लेना देना नहीं है, लिंक स्टेट प्रोटोकॉल का तो स्प्लिट होरिजन जो कंसेप्ट उससे लेना देना नहीं है। और ये कह रहे हैं कि अगर ये ऊपर वाला देखो ध्यान ना, distance vector protocol with split horizon avoid persistent routing loop, ये तो सही है, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। बाद में कह रहा है but not a link state protocol, link state protocol तो इसका लेना देना नहीं है, तो ये चीज गलत है, नहीं ये चीज तो नहीं मानेगा, क्योंकि ये लिंक स्टेट की बात कर रहे हैं, लिंक स्टेट में काउंट इन्फिनाइट प्रॉब्लम होती ही नहीं है। लिंक स्टेट में तो ग्लोबल नॉलेज होती है और काउंट इन्फिनाइट प्रॉब्लम होती नहीं है, और नहीं होती इसका मतलब क्या, हम उसको कैसे कंसिडर कर रहे हैं, हम कंसिडर नहीं कर सकते, इसका मतलब ये स्टेटमेंट गलत कह रहा है। अगला देखो, after a top, after a topology change, इसका मतलब नेटवर्क के अंदर जो टोपोलॉजी है उसके अंदर हमने कुछ चेंज कर दिया। Link state protocol will cover faster than the distance vector protocol, सही बात है गलत बात है? ये कह रहा है टोपोलॉजी में अगर कुछ चेंज किया जाता है तो लिंक स्टेट प्रोटोकॉल है वो फास्ट कवर करता है किसके कंपेरिजन में, डिस्टेंस वेक्टर। सही बात है गलत बात है? सही बात है ना, सही बात है, क्योंकि लिंक स्टेट जो प्रोटोकॉल होता है उसके अंदर ग्लोबल नॉलेज एक साथ शेयर कर दी जाती है, प्रत्येक राउटर के पास बाकी सभी राउटर की टेबल आ जाएगी, तो वो फास्ट क्या करेगा, फास्ट क्या करेगा, रिकवर कर लेगा सारी की सारी टेबल को। जबकि आपके क्या होगा, जबकि डिस्टेंस वेक्टर में क्या होगा कि आपके नेबर राउटर पर जाएगी, फिर नेबर राउटर फिर दोबारा शेयर करेंगे, और एक से ज्यादा राउंड, राउंड भी आपके परफॉर्म किए जाते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, देखो फर्स्ट और थर्ड तो सही है, फर्स्ट है ना, फर्स्ट और थर्ड तो सही है, लेकिन सेकंड सही नहीं है, सेकंड सही नहीं है। तो ना मैं हर एक क्वेश्चन के अंदर इस पेपर में मैं आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम टाइम इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि आप अगर आपने कोई मिस्टेक की है तो वो सिली मिस्टेक आप अभी से पहचानना स्टार्ट कर दो, ठीक है। मेरा मेन कंसेप्ट यही है आज इस क्लास के प्रति, आज इस क्लास के थ्रू कि आपने अगर कोई भी सिली मिस्टेक की है किसी भी क्वेश्चन में तो उस सिली मिस्टेक आप पहचानो कि हमने सिली मिस्टेक की कहाँ पे और उस सिली मिस्टेक को सोल्व करो, ठीक है। Split count infinite problem, count infinite problem के अंदर अगर स्प्लिट होरिजन कंसेप्ट को यूज कर लिया जाता है तो काउंट इन्फिनाइट प्रॉब्लम दूर हो जाती है। अच्छा देखो काउंट इन्फिनाइट में होता क्या है कि नेबर राउटर गलत इन्फॉर्मेशन देता है, लेकिन स्प्लिट ओरिजिन हमें कहती है कि अगर कोई राउटर आपको ये बताता है कि इन्फिनाइट लूप है तो उस टाइम पे चेक कर लो कि लिंक ब्रेक तो नहीं है, उसी को बोलते हैं स्प्लिट ओरिजिन, कि हम चेक कर लेते हैं कि लिंक ब्रेक तो नहीं है, इससे पहले चेक नहीं कर रहे थे, लेकिन अगर इस स्प्लिट ओरिजिन का कंसेप्ट लगा लिया तो इन्फिनाइट के केस में कोई भी राउटर आपको कहता है कि ये डिस्टेंस इन्फिनाइट है, तो उस केस में हम क्या कर लेते हैं कि वहाँ पे हम चेक कर लेते हैं कि हमारा लिंक ब्रेक है या नहीं है, और अगर हम चेक कर लिया तो हमारी काउंट इन्फिनाइट प्रॉब्लम क्या सोल्व। तो इसमें अगर आपने ए, क्या बोलते हैं उस कंसेप्ट के रूप में आपकी नोट्स की कॉपी के रूप में वहाँ पे जाके ऐड ऑन भी कर लो नोट में, एन ओ टी नोट लिख लो कि काउंट टू इन्फिनाइट प्रॉब्लम को, काउंट टू इन्फिनाइट प्रॉब्लम को अवॉइड करने के लिए स्प्लिट होरिजन कंसेप्ट का यूज किया जाता है। तो नोट्स की कॉपी में to avoid count to infinite problem we use split horizon concept, to avoid, avoid count to infinite problem we use count to infinite problem को अवॉइड करने के लिए स्प्लिट होरिजन कंसेप्ट का यूज किया जाता है, जिससे कि पैकेट लूप में नहीं फंसता, जिससे कि पैकेट लूप में नहीं फंसता। हो गया, डन, ठीक है। नेक्स्ट देखो, अगला क्वेश्चन ये कह रहा है determine the maximum length of cable. आपकी केबल की लेंथ डिटरमाइन कर रहा है, maximum length of cable for the transmitting data at rate of 500 Mbps in the Ethernet LAN with frame size of, uh, 10,000 bits. Assume the signal speed of cable is 2 lakh kilometre per second. ठीक है, अच्छा ये कह रहा है कि आपको केबल की लेंथ कैलकुलेट करवा रहा है और केबल की लेंथ कैलकुलेट करवा के आपसे बाकी देखो ध्यान सिंपल सा कंसेप्ट है, बाकी सारी यूनिट आपको दे रखी है, लेंथ आपको कैलकुलेट करनी है। तो मेरे हिसाब से सबका क्वेश्चन सॉल्व हो गया होगा, थोड़ा फास्ट ही कर देता हूँ। देखो आपको केबल की लेंथ पूछी है तो दे क्या क्या रखा है।
लेंथ ऑफ केबल पूछिए, लेंथ ऑफ केबल तो आपसे पूछी है, ठीक है। क्या क्या दे रखा है, ट्रांसमिशन डेटा रेट, इसका मतलब बैंडविड्थ, भाई बी लिख देता हूँ डायरेक्ट ना। बैंडविड्थ कितने रखी है, पाँच सौ एम बी पी एस। पाँच सौ एम बी पी एस को क्या लिख सकता हूँ, फाइव मल्टीप्लाई टेन की पावर एट लिख दूँ, फाइव मल्टीप्लाई टेन की पावर एट लिख दूँ, लिख सकता हूँ ना, ठीक है। अच्छा फ्रेम साइज, फ्रेम साइज यहाँ पे दे रखी है ऑलरेडी, तो एफ ही लिख देता हूँ। फ्रेम साइज दे रखी है कितना, इसको ऐसे लिख दो टेन की पावर क्या फोर बिट्स, ठीक है, बिट्स में दे रखी है तो कोई दिक्कत नहीं है, डायरेक्ट दे रखी है। Assume the signal speed, signal speed मतलब क्या, क्या दे रखी है, वेलोसिटी। वेलोसिटी कितनी दे रखी है, देखो इसको डायरेक्ट लिख दो, टू की टू इंटू टेन की पावर क्या one two three four five, ten की पावर क्या, ठीक है। अच्छा देन ना इथरनेट, इथरनेट लैन नेटवर्क की बात करें तो इथरनेट लैन नेटवर्क के अंदर डेटा ट्रांसफर करने के लिए हमें पता है कि हमारे पास जो ट्रांसमिशन टाइम होता है वो हमेशा क्या होता है, ग्रेटर देन इक्वल टू किसके होता है, टू इंटू पीटी होता है। तो ट्रांसमिशन टाइम मतलब क्या, फ्रेम डिवाइड बाई क्या, बैंडविड्थ इक्वल टू क्या, टू इंटू, अब देखो प्रोपगेशन टाइम डायरेक्ट नहीं दे रखा, प्रोपगेशन टाइम डायरेक्ट नहीं दे रखा, इसका मतलब क्या, length upon velocity, length upon value put करो, कितना आ जाएगा, जस्ट आपको वैल्यू पुट करनी है ना, जस्ट आपको वैल्यू पुट करनी है। तो फ्रेम साइज कितनी है भाई, देखो ये रही फ्रेम साइज, ये रही टेन की पावर फोर डिवाइड बाई क्या है यहाँ पे बैंडविड्थ, बैंडविड्थ कितनी है फाइव मल्टीप्लाई क्या टेन की पावर क्या eight equal to two into L length divide by क्या वेलोसिटी क्या है टू इंटू टेन की पावर क्या फाइव। अच्छा एल कैलकुलेट करना भाई, एल कैलकुलेट करना है तो मैं सिंपल इजी मतलब डायरेक्ट लिख दूँ इसको या स्टेप बाय स्टेप लिखूँ, डायरेक्ट लिख देता हूँ ना। देखो एल कैलकुलेट करना है तो एल कैलकुलेट करने का मतलब क्या भाई, सिंपल बात है, एल कैलकुलेट करने का मतलब क्या है, टेन की पावर फोर गुना दो गुना टेन की पावर क्या फाइव डिवाइड बाई क्या फाइव गुना टू गुना टेन की पावर क्या, अरे एल कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो एल को मैंने कैलकुलेट करने के लिए मैंने आप क्रॉस मल्टीप्लाई करते हो ना, तो मैंने डायरेक्ट कर दिया इस बार, इससे पहले वाले क्वेश्चन में अच्छे से क्रॉस मल्टीप्लाई करके दिखा दिया, इस बार मैंने डायरेक्ट कर दिया। अब इसको इसको मतलब वो कट कर लो, आपका सोल्यूशन आ जाएगा। कट करो भाई इसको, देखो टेन की पावर एट का मतलब टेन की पावर एट का मतलब फाइव, फाइव तो ये कट गई, और फोर का मतलब फोर में एक, एक टेन बच गया। अच्छा देखो पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस से दस काट दो, दो बच गया, दो क्या दो kilometre. What is right answer, दो किलोमीटर। कितने स्टूडेंट का सही हुआ, एक दो तीन, नेक्स्ट चार।
ऑफलाइन इतने सारे स्टैंड होने के बावजूद तुम्हारे इतने कम स्टैंड के क्वेश्चन सोल्व हो रहे हैं, तुम्हें वो ना कि डीपले में नाक दे के, तो डीपले में पान, डीपले के पानी में तुम्हें सुसाइड कर लेनी चाहिए, चुल्लू भर पानी में सुसाइड कर लेनी चाहिए, क्योंकि पानी अगर वेस्ट करोगे तो वो भी गलत बात है। राइट आंसर क्या होगा? Two is the right answer. ठीक, तो बहुत इजी सा कंसेप्ट था, ऐसा कुछ नहीं है कंसेप्ट के अंदर, जस्ट क्या होता है समझना होता है, कॉन्सेप्ट को समझो, समझने के बाद इंप्लीमेंट करो। तो जो भी आपने समझा है उसको अगर आप प्रॉपरली इंप्लीमेंट करते हो तो डेफिनेटली आपका क्वेश्चन सही होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, the protocol data unit PDU of PDU for the application layer in the internet stack, internet stack is. देखो प्रोटोकॉल डेटा यूनिट, इसका मतलब जो आपका मैसेज की जो अलग-अलग फॉर्मेटिंग होती है उसको आप एप्लीकेशन लेयर पे क्या कहते हो? एप्लीकेशन लेयर पे क्या कहते हो भाई? एप्लीकेशन लेयर पे उसे मैसेज ही कहते हो। क्या कहते हो? मैसेज। सेगमेंट कहाँ पे कहते हो? किस पे? ट्रांसपोर्ट। किस पे कहते हो? ट्रांसपोर्ट लेयर पे। डेटाग्राम कहाँ पे कहते हो? डेटाग्राम कहाँ पे कहते हो? ट्रांसपोर्ट, है ना। सेगमेंट और डेटाग्राम किस पे कहते हो? ट्रांसपोर्ट लेयर पे। अगर टीसीपी यूज करते हो तो सेगमेंट, यूडीपी यूज करते हो तो डेटाग्राम, और फ्रेम कहाँ पे कहते हो? डेटा लिंक लेयर। कहाँ कहते हो? Data link. तो इसका मतलब एप्लीकेशन लेयर पे क्या कहते हो? मैसेज। तो जब भी हम एप्लीकेशन लेयर की बात करते हैं तो एप्लीकेशन लेयर पर उसे क्या कहा जाता है? मैसेज कहा जाता है। ठीक है, एप्लीकेशन लेयर पर उसे मैसेज कहा जाता है। Which of the following transport layer protocol is used to support electronic mail? ये कह रहा है ऐसा कौन सा ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोटोकॉल है जो इलेक्ट्रॉनिक मेल को सपोर्ट करता है। तो ट्रांसपोर्ट लेयर का जो टीसीपी होता है, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल जो होता है, वो आपके मेल को, ईमेल को सपोर्ट करता है। ठीक है, किसी गलत हुआ कुछ नहीं हो सकता तुम्हारा, कुछ नहीं हो सकता तुम्हारा, है ना, तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता सच में। क्या होगा? TCP is the right answer. पूरा पढ़ो यार। Which of the following transport layer, which of the following transport layer. आप सोचे कि प्रोग्रामर के अंदर इतना इजी क्वेश्चन कैसे आ गया, है ना। आपने क्या देखा? मेल देखा, मेल देखते एस एम टी पी किया। आप ये नहीं समझ रहे कि सुनील सर के पेपर बना रहे हैं ना, इतना देख लिया करो, इतना इजी क्वेश्चन कैसे डाल दूँगा। देखो अगला क्वेश्चन देखो, let G X be the generator polyno generator polynomial use for C R C checking. देखो सीआरसी चेकिंग में जो जी एक्स है जनरेटर है, ठीक है, तो जी एक्स जनरेटर की बात कर रहे हैं किसके लिए? सीआरसी चेकिंग के लिए, ठीक है। अच्छा ये कह रहा है what is the what is the condition that should be satisfied by G X to to detect odd number of bit in error. देखो आपको ध्यान रखना है कि जब भी हम ओड नंबर ऑफ एरर को डिटेक्ट करने की बात करते हैं तो सीआरसी जनरेटर है ना, वो सीआरसी जनरेटर हमेशा और हमेशा आपका एक्स प्लस वन होना चाहिए।
है ना। वन ये आपको ओड नंबर ऑफ बिट को ही बताता है। तो इसलिए कहते हैं ना कि सी आर सी थर्टी टू, इसलिए कहते हैं ना सी आर सी थर्टी टू एक स्टैंडर्ड होता है जो सभी टाइप के एरर को क्या कर देता है, दूर कर देता है, सभी टाइप के एरर को डिटेक्ट कर सकता है, ठीक है, सी आर सी थर्टी टू। और यहाँ पे अगर ओड नंबर ऑफ एरर को डिटेक्ट करनी है तो कम से कम आपका जनरेटर है वो एक्स प्लस वन होना चाहिए, ठीक है। तो अगर आपको ओड नंबर ऑफ एरर को डिटेक्ट करना है, क्योंकि हमें पता है कि जो सी आर सी होता है वो एरर डिटेक्शन का एक मेथड होता है जिसको रियल लाइफ में यूज किया जाता है। तो अगर आपको सिंपली अगर आपको ओड नंबर ऑफ एरर को अगर आपको डिटेक्ट करना है तो आपका जनरेटर एक्स प्लस वन होना चाहिए। तो राइट आंसर क्या होगा, C is the right answer. तो इसका मतलब आपका जो जी एक्स है वो किसका फैक्टर होना चाहिए, एक्स प्लस वन या फिर वन प्लस एक्स का फैक्टर होना चाहिए। तभी आप क्या कर पाओगे, तभी आप यहाँ पे आप ओड नंबर ऑफ एरर को डिटेक्ट कर पाओगे, ठीक है। नेक्स्ट देखो, Consider the following statement about the routing protocol, routing information protocol and open shortest path first in IPv4 network. ये कह रहे हैं कि आपके आईपी, ये कह रहे हैं कि आपको राउटिंग प्रोटोकॉल के बारे में बात कर रहे हैं, किस पे, आरआईपी और ओएसपीएफ के बारे में बात कर रहे हैं। फर्स्ट कह रहे हैं RIP use distance vector routing, बिल्कुल सही बात है। RIP distance vector routing use करता है, सही बात है। RIP, RIP packet are, are sent using UDP, ठीक है, जो आरआईपी पैकेट है, हाँ बिल्कुल भाई ना, आरआईपी और आपके ओएसपीएफ दोनों ही यूडीपी की सहायता सेंड किए जाते हैं, तो सही बात है। OSPF packet are send using TCP, ना टीसीपी को यूज करता ही नहीं है, यूडीपी यूज करते हैं क्योंकि यहाँ पे फ्लडिंग का कंसेप्ट होता है और हम यूडीपी यूज करते हैं, ठीक है। अच्छा, OSPF operation is based on link state routing, सही बात है, ओएसपीएफ है वो लिंक स्टेट राउटिंग पर बेस्ड होता है, सही बात है। अच्छा, तो statement first second fourth, what is right answer? C is the right answer. Statement first second fourth, C is the right answer, first second fourth, ठीक है। तो इजी सा ही क्वेश्चन था, statement first second fourth is the right. अगला देखो, देखो there, there are in station in a slotted lane, एक आपके स्लोटेड लेन उसमें स्टेशन बात कर रहे हैं। Each station attempt to transmit with probability P in each time slot, प्रत्येक टाइम स्लॉट में what is the probability, what is the probability that only one station transmitting, transmitting in given time slot। ये कह रहे हैं कि आपके, आपके जो स्लोटेड अलोहा, जो स्लोटेड अलोहा है उसके अंदर आपको गिवन टाइम स्लॉट में आपको ट्रांसमिट करना है, और ये कह रहे हैं कि आपकी क्या प्रोबेबिलिटी होगी जब एक ही स्टेशन ट्रांसमिट करे। तो धन्ना हम कह रहे हैं कि भाई एन स्टेशन है उसमें से एक ट्रांसमिट करे, एन स्टेशन उसमें से एक ट्रांसमिट करे, और जब एक ट्रांसमिट करे धन्ना एक ट्रांसमिट करे मतलब अकेला एक पी वन अकेला एक ट्रांसमिट करे, तो बाकी कोई स्टेशन ट्रांसमिट ना करे, इसका मतलब एन माइनस वन आपके ट्रांसमिट ना करे। अगर एन सी वन की बात करूं तो क्या हो जाएगा, एन भाई एन सी वन मतलब क्या, एन, ये तो बात मानते हो ना, एन सी वन कैलकुलेट करना आता है, ये भी सिखाऊं, एन सी वन एन मतलब ठीक है क्योंकि एक प्रोबेबिलिटी है। अच्छा पी और वन माइनस पी की पावर एन माइनस।
वन माइनस पी की पावर एन माइनस वन। इसका मतलब एक स्टेशन ट्रांसमिट करे बाकी कोई भी ट्रांसमिट ना करे, एक स्टेशन ट्रांसमिट करे बाकी कोई ट्रांसमिट ना करे, तो राइट आंसर क्या होगा? A is the right answer, A is the right answer. ठीक है, आगे चलो। देखो, for which one of the following reason does internet protocol, internet protocol IP use the time to live. ये कह रहे हैं कि जो आपका आईपी है वो टाइम टू लिव को क्यों यूज करता है? फील्ड, जो आपकी टाइम टू लिव जो फील्ड होती है उसको क्यों यूज करता है आपका इंटरनेट प्रोटोकॉल, क्यों यूज करता है भाई? फिर डेटा पैकेट को लूप में होने से बचाने के लिए। तो जो टीटीएल जो फील्ड होती है वो डेटा पैकेट को लूप में होने से बचाता है। अब देख लो आप, ensure packet reach destination within time ना, discard packet that reach later than ना, ऐसा कुछ नहीं है। प्रिवेंट पैकेट फ्रॉम लूपिंग, बिल्कुल सही बात है, prevent packet from looping indefinitely, मतलब आपका अगर इन्फिनाइट टाइम में अगर आपका लूप में फंस रहा है तो उस टाइम पे प्रिवेंट करता है कौन? टीटीएल। ठीक है, तो बहुत ईजी सा क्वेश्चन था। राइट आंसर क्या होगा? C. The address resolution protocol मतलब ARP, address resolution protocol is use for, तो आपका एआरपी है वो किसके लिए यूज किया जाता है? किसके लिए? फाइंडिंग मैक एड्रेस, है ना, finding, finding MAC address that corresponding to IP address. इसका मतलब होता है कि यहाँ पे जो आईपी एड्रेस होता है, यहाँ पे जो आईपी एड्रेस होता है वो नॉन होता है, है ना, आईपी एड्रेस होता है वो नॉन होता है, और आईपी एड्रेस के बेस पे आपको क्या फाइंड आउट करना होता है? MAC address. IP address आपका नॉन होता है और मैक एड्रेस आपको फाइंड आउट करना होता है, तो उसी के लिए कौन सा यूज करते हैं हम? एआरपी। कौन सा यूज करते हैं? एआरपी। आईपी एड्रेस के बेस पे मैक एड्रेस को निकालना कौन होता है? एआरपी। ये कह रहा है in a packet switching network packet are packet are routed from source to destination. ये कह रहा है पैकेट स्विचिंग नेटवर्क की बात कर रहे हैं, उसमें पैकेट को सोर्स से डेस्टिनेशन तक भेज रहा है अलोंग ए सिंगल पाथ, एक सिंगल पाथ की बात कर रहे हैं, having two, two intermediate node, जिसके बीच में दो इंटरमीडिएट नोड है। If the message size is 24 byte, message size 24 byte कह रहे हैं, and each packet content a header, और प्रत्येक पैकेट है कितना का हेडर? 3 बाइट का header content, then the, then the optimal, देखो ये ऑप्टिमल है, then the optimal packet sizes, तो पैकेज, पैकेज की ऑप्टिमल साइज क्या होनी चाहिए? अब मान के चलो कि पैकेट की साइज है ना 4 बाइट, अगर 4 बाइट पैकेट की साइज है तो डेटा कितना होगा? 1 बाइट डेटा और हेडर कितना होगा? 3 बाइट। अगर पैकेट की साइज 6 बाइट है तो कितना? 3 बाइट डेटा और 3 बाइट क्या? हेडर। अगर पैकेट की साइज 4 बाइट है तो चार बा-, अ, 7 बाइट है, 4 बाइट डेटा और 3 बाइट क्या? अगर पैकेट की साइज 9 बाइट है तो च-, अ, 9 बाइट है तो डेटा कितना होगा? 6 बाइट डेटा और कितना? 3 बाइट क्या? तो हम ऑप्टिमल पैकेट साइज का मतलब ऐसा पैकेट जिसके अंदर डेटा ज़्यादा से ज़्यादा हो, भाई सीधी सी बात है, ऐसा पैकेट जिसके अंदर डेटा ज़्यादा से ज़्यादा हो, तो हम उसी पैकेट को क्या मान लेंगे, ऑप्टिमल मानेंगे। तो हम मानेंगे कि हमारे पास में जो पैकेट है उसकी साइज अगर नौ बाइट है तो हम उसको ऑप्टिमल मानेंगे। क्यों? क्योंकि बाकी जो पैकेट है उसमें ओवरहेड ज़्यादा है। भाई ऑप्टिमल किसको कहते हैं? ऑप्टिमल पैकेट किसको कहते हैं? जिसके अंदर ओवरहेड कम से कम हो, डेटा ज़्यादा ज़्यादा हो। तो यहाँ पे देखो ना, यहाँ पे ओवरहेड ज़्यादा है, देखो यहाँ पे ओवरहेड ज़्यादा है, एक बाइट डेटा तीन बाइट ओवरहेड, दो तीन बाइट डेटा तीन बाइट ओवरहेड, चार बाइट डेटा तीन बाइट ओवरहेड, छह बाइट डेटा और तीन बाइट ओवरहेड, ये सबसे ऑप्टिमल है। इसका मतलब D is the right answer. कितने स्टूडेंट का सही है? लास्ट में सुलटूंगा सबको, है ना, एक बार क्वेश्चन सोल्व करो, लास्ट में सबको सुलटा जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। तो यहाँ पे अगले क्वेश्चन के अंदर कह रहे हैं ये कि आपको गिवन क्या है, समझो देखो एक बार। ये कह रहा है which of the following assertion is, देखो which of the following assertion is false about the internet protocol. ये इंटरनेट आईपी प्रोटोकॉल के बारे में गलत बात पूछ रहे हैं आपसे, तो आपकी कौन सा गलत स्टेटमेंट के बारे में बात कर रहे हैं। तो कह रहे हैं it is possible for computer to have multiple IP address, सही है भाई, है ना, आपके कंप्यूटर के अंदर मल्टीपल आईपी एड्रेस हो सकते हैं, सही बात है, गलत नहीं है। IP packet from the same source to same, same source to same destination take different router, different route in the network. अच्छा, सेम सोर्स से सेम डेस्टिनेशन में डिफरेंट रूट हो सकते हैं, हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, हो सकते हैं। IP ensure that a packet is discarded if it is unable to reach its destination within a given number of given number of hop. करता है क्या? IP ensure that a packet is discarded. IP ये एंश्योर करता है कि पैकेट को हम डिस्कार्ड कर देंगे अगर आपको एक fix, fix number of, fix number of hop के बाद आप डेस्टिनेशन तक नहीं पहुंचते हो। करता है? करता है। फिर टीटीएल क्यों यूज करते हो? फिर टीटीएल क्यों यूज करते हो? अरे एक फिक्स होप होते हैं ना, नंबर ऑफ होप फिक्स कर देते ना हम। अगर फिक्स नंबर ऑफ होप करने के बाद फिक्स नंबर ऑफ होप तक अगर वो डेस्टिनेशन नहीं पहुंचता तो क्या कर दो? ड्रॉप कर दो, डिस्कार्ड कर दो। तो करता है, सही है, गलत पूछ रहे हैं आपसे, रॉन्ग पूछ रहे हैं। तीन तो सही होगा, चौथा अपने आप गलत होगा। चेक करूं क्या? पढ़ लो। The packet, the packet source can not set the route of the outgoing packet, the route is determine only the routing table in the router. ऐसा कुछ नहीं होता। आपका जो सेंडर है ना वो सारा का सारा रूट डिक्लेयर करके भेज सकता है, है ना। सेंडर के पास फैसिलिटी होती है कि वो कंप्लीट रूट डिक्लेयर करके भेज दे, तो ये तो गलत बात है। ये कह रहे हैं कि पैकेट का जो रूट है वो सेंडर डिक्लेयर नहीं कर सकता, नहीं, सोर्स जो होता है वो डिक्लेयर कर सकता है, तो ये गलत है, इज द रॉन्ग।
सेंडर। देखो नेक्स्ट कह रहे हैं consider the following statement about the functionality of IP based routing. ये कह रहे हैं कि आपके, आपको आउट आईपी बेस्ड राउटिंग की फंक्शनलिटी पूछ रहे हैं और कह रहे हैं which of the following statement is are true, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। देखो a router does not modify the IP packet during forward. एक राउटर होता है वो आपके मॉडिफाई नहीं कर सकता आईपी पैकेट को जो फॉरवर्ड करता है। मॉडिफाई नहीं कर सकता क्या? अरे गलत बात है, कर सकता है, गलत बात है। It is not necessary for a router to implement any routing protocol. Router के लिए ये जरूरी नहीं है कि वो अपनी राउटिंग प्रोटोकॉल इंप्लीमेंट करें। सही बात है, गलत बात है? देखो ये कह रहा है it, it is not necessary for a router to implement any routing protocol. एक राउटर के लिए जरूरी नहीं है कि वो अपनी राउटिंग प्रोटोकॉल इंप्लीमेंट करें। जरूरी है कि नहीं है? नहीं है। अगर सोर्स ने रूट भेज रखा है सारा तो क्यों, क्यों अपनी जबरदस्ती का वो माइंड, माइंड लगाएगा? नहीं करेगा। तो ये सही बात है ना, ये ट्रू स्टेटमेंट है, पहला गलत स्टेटमेंट था। अच्छा फिर कह रहा है a router should reassemble IP, a router should reassemble IP fragments if the MTU of outgoing link is larger than the, larger than the size of the incoming IP packet. ये बताओ सही है गलत है? ये कह रहा है ए राउटर शुड रीअसेंबल, एक राउटर क्या करेगा, रीअसेंबल करेगा IP fragments if the MTU of outgoing, MTU of outgoing link is larger, बड़ा है। देखो एमटीयू मैक्सिमम ट्रांसमिशन यूनिट ज्यादा है, किससे? इनकमिंग साइज के। अरे ज्यादा है तो रीअसेंबल क्यों करेगा? गलत, गलत बात है। तो सही कौन सा है? Only, only second, only second, only second is the right answer, only second is the right answer. ठीक है, आगे चले। देखो नेक्स्ट देखो, start and stop bit do not content an information but are used in serial communication. देखो जब भी सीरियल कम्युनिकेशन बात करते हैं तो एक सिंगल बिट है ना, एक सिंगल बिट स्टार्ट बिट होता है और एक सिंगल बिट स्टॉप बिट होता है। तो देखो सीरियल कम्युनिकेशन में सिंक्रोनाइजेशन प्रोवाइड करने के लिए है ना, सीरियल कम्युनिकेशन में सिंक्रोनाइजेशन प्रोवाइड करने के लिए हम दो टाइप से सिंक्रोनाइजेशन करते हैं। एक तो हम करते हैं टाइम सिंक्रोनाइज और एक क्या करते हैं, स्टार्ट एंड स्टॉप बिट का यूज करते हैं सिंक्रोनाइजेशन प्रोवाइड करने के लिए। तो आपको ध्यान रखना है कि आपका जो स्टार्ट एंड स्टॉप बिट होता है वो आपको सिंक्रोनाइजेशन प्रोवाइड करता है सीरियल कम्युनिकेशन के लिए। और दूसरा तरीका जो सिंक्रोनाइजेशन होता है वो होता है टाइम सिंक्रोनाइज। जैसे आप करते हो ना, जैसे आप इंटरनेट चलाते हो तो इंटरनेट चलाते समय आपका जो लैपटॉप डेस्कटॉप मोबाइल है वो आपके सर्वर के साथ टाइम सिंक्रोनाइज होना चाहिए। अगर वो टाइम सिंक्रोनाइज है तो ये आप प्रॉपरली मैक्सिमम वेबसाइट को तो ये आप प्रॉपरली विजिट करते हो। क्यों? क्योंकि जो एच टी टी पी और एच टी टी पी एस होता है वो क्या होता है, टाइम सिंक्रोनाइज होता है। ठीक है, आप आगे जब आप पढ़ोगे तो आप पढ़ाओगे टाइम सिंक्रोनाइज होते हैं।
The minimum frame size required for CSMA CD based computernetwork running at 1 Gbps on a 200 meter cable, 200 meter cable with a link speed of इतना, ठीक है। ऑप्शन गलत दे दिए, ठीक है। ऑप्शन इसका मतलब इसका ऑप्शन आगे कर दिए क्या, आगे कर रखे ऑप्शन, इसमें भी नहीं है। ऑप्शन लिखवा दूं क्या, कौन सा क्वेश्चन है? नहीं वो इसमें गलत हो गया, आपके, आपके पेपर में बिल्कुल सही है, और जब स्लाइड बनाई तब गलती कर दी उसने। 125 बाइट, 125 बाइट, 250 बाइट, 125 बाइट, 250 बाइट, 500 बाइट और नन ऑफ दीज। ये स्लाइड बनाते समय स्ला-, उसमें मिस्टेक हो, पेपर में सही है, पेपर में मिस्टेक नहीं है ना, पेपर मिस्टेक नहीं, सही है। बताओ भाई कितना आ जाएगा, व्हाट इज राइट आंसर? ऐसा कुछ है क्या? देखो सीधी सी बात है कि यहाँ पे minimum frame size required for C S M A C D, तो सीधी सी बात है वही transmission time greater than equal to क्या, टू इंटू क्या, प्रोपगेशन टाइम। ट्रांसमिशन टाइम क्या है, एफ, बैंडविड्थ कितनी दे रखी है, ये दे रखी है वन जी बी पी एस, है ना, one G P S, one G P S कैसे लिख दूं, टेन की पावर क्या नाइन, ठीक है, इक्वल टू क्या टू इंटू, अच्छा लेंथ कितनी दे रखी है ना, दो सौ मीटर दे रखी है, ठीक है, मीटर दे रखी है। अच्छा उसके बाद क्या देखो इधर ना, ये भी आपके, ये भी आपके मीटर पर सेकंड दे रखी है, कोई दिक्कत नहीं, सेम यूनिट है तो कोई हमें यूनिट चेंज करने की जरूरत नहीं है, सेम यूनिट है। इसका मतलब क्या टू इंटू टेन की पावर क्या एट। अब देखो टेन की पावर नाइन है, इसको यहाँ पे लेके जाओ, एफ पूछे आपसे, एफ पूछे आपको, तो टेन की पावर नाइन यहाँ पे लेके आ जाओ, टेन की पावर नाइन यहाँ से मिटा दो और कहाँ पे ऊपर लेके जाओ, एफ पूछे है। अब देख लो भाई, देखो टेन की पावर, इसका मतलब टेन की पावर एट नाइन, यार दस बच गया, देखो दस बच गया, ठीक है। अच्छा दो से दो कट गया तो कितना हो गया दो हज़ार क्या, दो हज़ार क्या बिट, दो हज़ार क्या बिट, दो हज़ार क्या बिट, दो हज़ार बिट का मतलब कितने बाइट हो गए, दो हज़ार डिवाइड बाई क्या आठ, कितने हो गए ढाई सौ क्या बाइट। तो राइट आंसर क्या होगा, B is the right answer, B is the right answer, B is the right answer, है ना।
अगला क्वेश्चन देखो, यहाँ पे कह रहा है टू, देखो क्वेश्चन ये कह रहा है two popular routing algorithm are distance vector and link state routing, which of the following are true. ये कह रहे हैं दो आपके पॉपुलर राउटिंग एल्गोरिथम, इनमें से कौन सा ट्रू है। Count to infinite is a problem only with link, only with distance vector and not in link state. बिल्कुल सही बात है ना। काउंट इन्फिनाइट सिर्फ और सिर्फ किसमें होती है, सिर्फ और सिर्फ डिस्टेंस वेक्टर में होती है, लिंक स्टेट में नहीं होती। लिंक स्टेट कंसेप्ट नहीं है। देखो link state the shortest path algorithm is run only at one node. Shortest path क्या एक ही नोड पे होता है लिंक स्टेट में? नहीं, सब पे होता है। In distance vector the shortest path algorithm is run only one node ना, सब पे होता है भाई, शॉर्टेस्ट पाथ तो सबको चाहिए ना। Distance vector, distance vector required lesser number of network message than the link state. सही बात है। डिस्टेंस वेक्टर क्या होता है, कम, कम रिक्वायर्ड होती है मैसेज की, मतलब आपके मैसेज कम फॉरवर्ड किए जाते हैं इसमें लिंक स्टेट की कंपैरिजन में। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, फर्स्ट और फोर्थ, फर्स्ट और फोर्थ क्या हो जाएँगे, सही हो जाएँगे। फर्स्ट और फोर्थ क्या हो जाएँगे, सही हो जाएँगे। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या कह रहे हैं, error correction, error correction code. देखो कह रहे हैं एरर करेक्शन कोड की बात कर रहे हैं। Has the following code word, what is the maximum number of, number of bit, maximum number of bit error that can be corrected. ये कह रहे हैं कि मैक्सिमम नंबर ऑफ बिट जो कि करेक्ट की जा सकती है। Then correction का फॉर्मूला क्या होता है भाई, करेक्शन फॉर्मूला क्या होता है, टू टी प्लस वन। देखो टी की वैल्यू पूछा है यहाँ पे, टी की वैल्यू पूछा, मैक्सिमम टी की वैल्यू क्या हो सकती है। तो टी की वैल्यू हमें कैसे पता लगेगा, जब हमें क्या मिनिमम हैमिंग डिस्टेंस पता लगता है ना, मिनिमम हैमिंग डिस्टेंस हमें पता लगेगा। तो कोड वर्ड आपको दे रखा है। अच्छा, इन कोड वर्ड में मिनिमम हैमिंग डिस्टेंस कितनी है भाई, इनके इनके बीच की लॉन्गेस्ट कितनी आ जाएगी, कितनी आ जाएगी है ना, यहाँ पे इनके इनके बीच कितने लगे चार, इनके बीच कितनी आ रही है, इनके बीच कितने आ रही है, इनके बीच की चार से ज्यादा आ रही है ना, छह आ रही होगी। यहाँ पे देखो मिनिमम देखना है कि चार से कम आ रही है कि मिनिमम डिस्टेंस, चार से कम आ रही है मिनिमम डिस्टेंस है ना। किन्हीं भी दो कोड वर्ड के बीच में हैमिंग डिस्टेंस कैलकुलेट करना आपको बहुत अच्छे से सिखा रखा है। भाई मान के चलो मैं आपको फर्स्ट दो के बीच कैलकुलेट करके दिखा देता हूँ आपको। भाई फर्स्ट दो आपके कोड वर्ड है वो क्या है, ये है आपके, देखो फर्स्ट दो कोड वर्ड आपके ये है। तो इन दोनों कोड वर्ड के बीच की हैमिंग डिस्टेंस कैलकुलेट करने का मतलब है कि यहाँ पे कितने नंबर ऑफ, कितने number of bit position change हो रही है, तो एक्सोर ऑपरेशन करना होता है। हैमिंग डिस्टेंस कैलकुलेट करने का मतलब होता है कि एक्सोर ऑपरेशन परफॉर्म करो। एक्सोर ऑपरेशन मतलब क्या, वन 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 वन। देखो डिफरेंट होने पर क्या आता है, एक्सोर में डिफरेंट होने पर क्या आता है, वन आता है, और सेम होने पर क्या होता है, जीरो आता है। और नंबर ऑफ वन जितने प्राप्त होते हैं वो हैमिंग डिस्टेंस कहलाती है। नंबर ऑफ वन कितने, हैमिंग डिस्टेंस कहलाती है। अब यहाँ पे कह रहे हैं कि हैमिंग डिस्टेंस मिनिमम कितनी है, चार है। आप सारे कोड वर्ड को चेक कर लेना, मिनिमम हैमिंग डिस्टेंस आपको चार ही मिलेगी, चार से कम नहीं मिलेगी, देख लो आप, ठीक है। अब कह रहे हैं कि मिनिमम हैमिंग डिस्टेंस आपको चार है, और उसके बाद कह रहे हैं कि यहाँ पे आपकी टी की वैल्यू क्या होगी, मिनिमम हैमिंग डिस्टेंस आपको चार दे रखी है, टिक की वैल्यू पूछ रहे हैं आपसे। तो यहाँ पे टी पे कितनी वैल्यू रखूं कि इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाए? अगर टी पे मैं दो रखता हूं तो कितना, पाँच। भाई देख, ये जो ये जो होता है ये लेस देन इक्वल टू होता है, लेस देन इक्वल टू होता है। तो टी पे कितनी रखूं मैं ऐसे, तो टिक के यहाँ पे कितनी रखूं? अगर टी पे मैं दो रखता हूं तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, पांच हो जाएगा, तो इक्वेशन सेटिस्फाई नहीं होगी। तो टिक के कितने रखूं मैं, इक्वल टू क्या, वन। इसका मतलब यहाँ पे एरर करेक्शन की बात करते हैं तो इसका मतलब एक सिंगल बिट एरर को करेक्ट कर सकते हैं, सिंगल बिट एरर को करेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मैंने डायरेक्ट नहीं पूछा था, इस क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमा के पूछा था कि पहले तो आपको मिनिमम हैमिंग डिस्टेंस निकालनी है और मिनिमम हैमिंग डिस्टेंस निकालने के बाद भी आपको क्या करना है, ये बताना है कि कितने बिट की एरर का करेक्शन किया जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन कह रहा है consider a network with six router. आपके एक नेटवर्क की बात बात कर रहे हैं और कह रहे हैं जिसमें छह राउटर है, R one to R six connected with link having weight as as show in the following diagram. ये डायग्राम दिया है, इस डायग्राम में सबका आपको वेट दे रखा है, ठीक है। All the router use the distance vector based routing algorithm to update their routing table. जो सारे सारे राउटर हैं वो डिस्टेंस वेक्टर राउटिंग एल्गोरिथम की सहायता से अपनी टेबल को अपडेट कर रहे हैं। अच्छा, each router start with it routing table initialize to contain the entry for each neighbour with the weight of the respective connected link. After all the routing table stabilize, how many link in the network will never be used for the carrying any data? भाई क्वेश्चन क्या कह रहा है वो समझा देता हूँ। क्वेश्चन ये कह रहा है कि एक राउटिंग एल्गोरिथम, इसका मतलब है कि यहाँ पे एक राउटिंग, बहुत सारे राउटर दिए हुए हैं और इन राउटरों के एक दूसरे से लिंक गिवन है, ये सारे आपको दे रखे हैं। अगला काम ये कह रहा है कि ये जो सारा का सारा कंसेप्ट है, इस कंसेप्ट के अंदर आपको डिस्टेंस वेक्टर राउटिंग एल्गोरिथम की सहायता से आपको क्या करना है, सारे के सारे राउटरों की जो टेबल है उसको अपडेट करना है, ठीक है। डिस्टेंस वेक्टर राउटिंग एल्गोरिथम की सहायता से सारे राउटर टेबल अपडेट करने के बाद में आपको ये पता लगाना है कि ऐसे कितने लिंक हैं जो आपके कभी यूज होंगे ही नहीं। अब बताओ राइट आंसर क्या होगा, कौन कौन से? R one to R two, R one to R two और R four to R six, बिल्कुल सही बात है, दो लिंक। तो देखो क्वेश्चन की लैंग्वेज बहुत बड़ी है बट क्वेश्चन का आंसर बहुत ईजी है। भाई सीधी सी बात है, आप यहाँ पे देखो कि ऐसा कौन सा लिंक है जिसकी वेट ज्यादा है और बाकी दूसरे लिंक से पहुंचने की वेट कम है। देखो तो यहाँ पे एक तो देखो आर वन से are to पहुंचने के लिए मुझे यहाँ पे अगर मैं आर वन से are to direct जाता हूँ तो मुझे कितना वेट चाहिए, छः है ना। यहाँ पे लिंक जो लिंक है इसका वेट सिक्स है, और अगर मैं इसको आर वन से आर थ्री से are to पे जाता हूँ तो तीन और दो पाँच ना। एक जो आपका ये लिंक है, इस लिंक को आप यूज क्यों करोगे, इसको यूज मत करो। क्यों करोगे आप, क्योंकि आप ये आपका क्या है, शॉर्टेस्ट लिंक है, एक तो ये यूज नहीं होगा। उसके अलावा देखो आर वन से आर थ्री पे ठीक है, यही ऐसे जा सकते हैं, ऐसे नहीं जा सकते। आर वन से आर फोर पे, आर वन से आर फोर कैसे ऐसे चले जाओगे, ये तो लिंक यूज होगा ही नहीं, ये तो हटा दो। अच्छा ऐसे जाओगे, उसके अलावा ठीक है, तो इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इससे जाओ क्योंकि ये लिंक यूज नहीं होगा। उसके अलावा कौन सा लिंक है भाई? देखो आर फोर से आर सिक्स जाने के लिए अगर आप डायरेक्ट जाते हो एट है, और अगर आप आर फाइव थ्रू जाते हो तो कितना है, फाइव है, तो ये भी कभी यूज नहीं होगा। तो दो आपके अनयूज लिंक मिलेंगे आपको, तो यहाँ पे दो जो लिंक है वो आपके अनयूज है, जो कभी आपके यूज होंगे ही नहीं। कितने स्टूडेंट का सही हुआ है? दो अनयूज लिंक है ना। तो सिंपल सी बात है, आपको जब टेबल बनाने में सिखा रहा था उस टाइम मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि आप इंसान हो, आप देख के क्वेश्चन का आंसर कर देना, ठीक है। टेबल बनाने बैठेगा तो बहुत टाइम लगेगा, आप देखो डायरेक्टली, देख के क्वेश्चन को आंसर दे दो, ठीक है। तो देख के ही क्वेश्चन का आंसर देना है, आप टेबल को नहीं बनाना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, देखो on a wireless link the probability of packet error is error is zero point two है ना, जहाँ पे प्रोबेबिलिटी आपको दे रखी है जीरो पॉइंट टू, इसका मतलब ट्वेंटी परसेंट चांस ये है कि आपका पैकेट लॉस्ट होगा, ठीक है। तो लॉस्ट का मतलब लॉस्ट की प्रोबेबिलिटी दे रखी है, एरर मतलब लॉस्ट है ना, एरर मतलब लॉस्ट की प्रोबेबिलिटी दे रखी है कितनी, zero point two. Zero point two मतलब क्या, ट्वेंटी परसेंट चांस है कि जब आप पैकेट भेजोगे तो वो लॉस्ट होगा। अच्छा, stop and wait protocol is use to transmit data data across the link. The channel condition is assumed to be independent from transmission to transmission. What is the average number of transmission attempt required to transfer 100 packet? आपको 100 पैकेट भेजने के लिए कितने कितने टोटल नंबर ऑफ अटेम्प्ट की रिक्वायर्ड होगी? तो देखो यहाँ पे मैं कह रहा हूँ कि अगर आप देखो मान के यहाँ पे मैं कह रहा हूँ अगर आप 100 पैकेट भेजते हो तो आपके 20 पैकेट क्या हो जाएंगे, लॉस्ट। अगर आप 100 पैकेट भेजते हो तो आपके 20 पैकेट लॉस्ट हो जाएंगे, इसका मतलब आपके 80 पैकेट क्या होंगे, पहुंचेंगे, ठीक है। तो मैं कह सकता हूं कि एक पैकेट की प्रोबेबिलिटी क्या है, एक पैकेट पहुंचने की प्रोबेबिलिटी क्या है, one divide by zero point eight. और अगर मैं 100 पैकेट को लेकर चलूं, 100 पैकेट पहुंचाने, 100 पैकेट की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, 100 डिवाइड बाय जीरो पॉइंट, कैलकुलेट कर लो, क्या जाएगा, 125, क्या जाएगी, 125। तो सिंपल से बात है, बहुत इजी सा क्वेश्चन था कि आपकी 20% चांस में आपके पैकेट लॉस्ट होंगे, तो आपको 100 पैकेट भेजने के लिए टोटल कितने अटेम्प्ट की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। तो देखो अगर 100 पैकेट आप भेजते हो तो 100 में से 80 पहुंचते हैं, लेकिन आपको 100 भेजने हैं। अगर 100 भेजते हो तो 100 में से 80 पहुंचते हैं, इसका मतलब 20% पैकेट आप क्या हो जाएंगे, लॉस्ट हो जाएंगे। तो आपसे प्रोबेबिलिटी पूछ रहे हैं कितने परसेंट चांस है कि आपके 100 पैकेट पहुंच जाए, मतलब कितनी, कितने अटेम्प्ट आप करने पड़ेंगे। 125 अटेम्प्ट करने के बाद में आपके 100 पैकेट पहुंच जाएंगे। क्यों? क्योंकि आपके 0.2% क्या है, एरर के चांस है। तो कितने, 125 is the right answer.
ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, ये क्या आ गया। देखो क्वेश्चन कह रहा है आपको trace route report, trace route report a possible route. Trace route जो होता है वो आपके रूट के बारे में बताता है। Possible route that is taken by packet moving from some host A to some other host B. Which of the following option represent the technique use by trace route to identify these host. देखो आप जब पर्टिकुलर किसी पैकेट को भेजते हो, आप जब पर्टिकुलर किसी पैकेट को भेजते हो तो जो ट्रेस रूट होता है, है ना भाई, ट्रेस रूट जो होता है, जैसे हम करते हैं ना ट्रेस रूट, ट्रेस जो रूट होता है वो आपको ये आइडेंटिफाई करता है कि आपका पैकेट किन किन राउटर से होके गुजरता है। तो इसका इंटरनल मैकेनिज्म कैसे काम करता है, जो ट्रेस रूट होता है इसका इंटरनल मैकेनिज्म कैसे काम करता है। टीटीएल की फील्ड वैल्यू अलग-अलग अलग-अलग सेट करके भेजते रहो, टीटीएल की फील्ड वैल्यू अलग-अलग सेट करके भेजते रहो जब तक कि आपका डेस्टिनेशन नहीं मिल जाता आपको। यही तो करते हैं ट्रेस रूट में। और उस टाइम पे हेल्प कौन करता है, आईसीएमपी आपकी हेल्प करता है। ये चीज आपको बहुत अच्छे से नोट्स में लिखवा रखी है। अब बताओ राइट आंसर क्या होगा। तब progress, progressively queue, progressively queuing router about the next router on the path to B using ICMP packet starting with the first router. ये कह रहा है देखो प्रोग्रेसली, इसका मतलब है कि कंटिन्यू, आपको प्रोग्रेस मतलब कंटिन्यू काम करना है, कंटिन्यू काम करना है किसमें, क्यूरी मैसेज के रूप में, क्यूरी राउटिंग के रूप में कंटिन्यू काम करना है। आपको पैकेट भेजता रहना है, किससे, ए से बी के बीच भेजता रहना है, आईसीएमपी को हेल्प में लेना है और आपको स्टार्ट कहाँ से करना है, फर्स्ट राउट स्टार्ट करना है। तो पहला ही ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि मैंने ये सारा का सारा कंसेप्ट आपको बहुत अच्छे से लिखवा रखा है और पूरा अच्छे से समझा रखा है कि जब ट्रेस रूट जो आपका होता है वो कैसे आपके रूट को ट्रेस करता है, ठीक है, वो सारा कंसेप्ट आपको बहुत अच्छे से समझा रखा है, ठीक। तो बाकी आप पढ़ लीजिए, बाकी सारे जैसे by requiring, by requiring each router to append the address to the ICMP ना, वो तो क्या होता है हम भेजते हैं अलग अलग टीटीएल की वैल्यू सेट करके और उसके बाद कंटिन्यू भेजते हैं। आईसीएमपी क्या करता है, पैकेट ड्रॉप होते उठ, उठाता है और उस राउटर की इन्फॉर्मेशन दे देता है, ठीक है। तो ये आपको लोग आपको अच्छे से बता रखा है। Count to infinite is a problem associate with, जो काउंट टू इन्फिनाइट प्रॉब्लम किससे एसोसिएट है, डिस्टेंस वेक्टर। जो काउंट टू इन्फिनाइट प्रॉब्लम है वो डिस्टेंस वेक्टर प्रोटोकॉल से एसोसिएट है। और काउंट टू इन्फिनाइट की प्रॉब्लम के अंदर डिस्टेंस वेक्टर राउटिंग एल्गोरिथम है, उसमें लिंक के ब्रेक होने के बाद में जो नेबर राउटर हैं वो गलत इन्फॉर्मेशन दे देते हैं और उसके गलत इन्फॉर्मेशन देने से हमारे पास हम क्या करते हैं, इन्फिनाइट लूप में फंस जाते हैं। तो ये पूरी पूरी प्रॉब्लम आपको बहुत अच्छे से समझा रखी है, लिखवा रखी है। एक consider the following statement, telnet, FTP, HTTP are application layer protocol, बिल्कुल सही बात है, ये तीनों ही किसके एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल है। ईजेबी एंटरप्राइज जावा बीन, ये आप पढ़ो भी जावा के अंदर पढ़ोगे। ईजेबी है वो आपका जे टू डब्ल्यू का एक, जे टू डब्ल्यू का एक क्या है, है ना। यहाँ पे जब बात करते हैं ईजेबी की बात करते हैं तो हम कह रहे हैं कि हमारे पास में जो जे टू जावा का जो एंटरप्राइज एडिशन आता है उस एंटरप्राइज एडिशन का एक एपीआई होता है, क्या, ईजेबी, ये आप पढ़ोगे, आप सीखोगे आप। और जावा के अंदर क्या होता है कि आप कोई भी चीज़ इंप्लीमेंट करने के लिए आप एपीआई की हेल्प लेते हो जावा में, ठीक है। तो ये सारी चीज़ पढ़ोगे आप।
तो कह रहा है कि EJB component can be deploy in D two double E application server. हाँ सही बात है, ये सही बात है, ये सही बात है। अच्छा उस पर कह रहे हैं if two language two language confirm two language confirm to the common language specification. ये कह रहे हैं कि टू लैंग्वेज है जो एक ही सी सी एल एस को यूज करते हैं। जब करते हैं, जैसे आप अगर आपने प्रिंसिपल ऑफ programming लैंग्वेज पढ़ी है तो उस टाइम पे आपको सी एल एस वगैरह बताया जाता है कि कॉमन लैंग्वेज स्पेसिफिकेशन का मतलब होता है कि वो लैंग्वेज उसके बेस पे बनी हुई है, ठीक है, उस पर्टिकुलर पैटर्न के बेस पे बनी हुई है। Of the Microsoft Microsoft dot net framework the class define in any one of them may be inherited in the other. ये कह रहे हैं कि अगर दो लैंग्वेज का सी एल एस सेम है तो एक क्लास जो आपकी एक लैंग्वेज डिफाइन है क्या उसका इनहेरिटेंस कंसेप्ट क्या दूसरी के बराबर मिलेगा? नहीं, ऐसा ऐसा कोई जरूरी नहीं होता, ऐसा कोई जरूरी नहीं होता, ऐसा कोई जरूरी नहीं होता। तो स्टेटमेंट फर्स्ट और सेकंड ही सही है, स्टेटमेंट फर्स्ट और सेकंड ही सही है। क्या पूछा? राइट ही पूछा है ना, ट्रू पूछा है। पूछा which of the following is true, which statement are true. तो आपका ये जो ये जो बीच वाला कंसेप्ट है जावा के अंदर भी हो जाएगा, मैंने एक डाल दिया कंसेप्ट, ठीक है, तो जावा के अंदर भी कवर होगा। Which of the following statement is true, कौन सा स्टेटमेंट सही है? Both Ethernet frame and IP packet include checksum, नहीं गलत है, बोथ नहीं, ये तो गलत है। आपके इथरनेट फ्रेम और आईपी जो है वो दोनों ही चेकसम को यूज नहीं करते, ठीक है। इथरनेट फ्रेम इंक्लूड चेकसम, क्या इथरनेट फ्रेम के अंदर चेकसम होता है? क्या होता है? सीआरसी। इथरनेट फ्रेम में चेकसम नहीं होता है। Ethernet frame include CRC field and IP packet include checksum, बिल्कुल सही बात है। इथरनेट जो फ्रेम होती है उसमें सीआरसी यूज करते हैं और आईपी पैकेट में चेकसम। तो ध्यान आपको फ्रेम के अंदर, आपको फ्रेम के अंदर जो फ्रेम की फील्ड थी वो भी आपको मैंने पूरे अच्छे से लिखवा रखी है और आपको चेकसम की फील्ड भी अच्छे, सॉरी आईपी की फील्ड भी आपको लिखवा रखी है। तो आपका क्वेश्चन इजी क्वेश्चन था। Consider the following statement. Destination MAC address of an ARP reply reply is a broadcast address. अच्छा एआरपी का रिप्लाई क्या ब्रॉडकास्ट एड्रेस के रूप में आता है क्या? है ना, एआरपी का रिक्वेस्ट, एआरपी का जो रिप्लाई आता है, एआरपी का जो रिक्वेस्ट जाता है वो ब्रॉडकास्ट जाता है, लेकिन रिप्लाई किसमें आता है? यूनिकास्ट में। है ना, जो रिप्लाई होता है वो किसमें होता है? यूनिकास्ट होता है। ये आपको अच्छे से समझा रखा है। Destination MAC address of ARP request, ARP request is broadcast, बिल्कुल सही बात है, रिक्वेस्ट आपकी ब्रॉडकास्ट होती है। Which of the following is correct, कौन सा? S one is false, S one है वो गलत है और एस टू क्या है? सही है। एस वन है गलत है, एस टू क्या है? सही है। Which of the following statement is are incorrect about the OSPF, open shortest path first के बारे में कौन सा स्टेटमेंट गलत है, इनकरेक्ट पूछ रहे हैं। OSPF implement Bellman Ford algorithm, OSPF Bellman Ford algorithm को यूज करता है किसके लिए? फाइंड शॉर्टेस्ट पाथ करता है क्या? किसको यूज करता है? डिजेक्स्ट्रा, है ना। ओएसपीएफ किसको यूज करता है? डिजेक्स्ट्रा। ओएसपीएफ डिजेक्स्ट्रा। और बेलमैन फोर्ड कौन यूज, कौन यूज करता है?
है ना। बेलमैन फोर्ड को कौन यूज करता है? डिस्टेंस वेक्टर राउटिंग। अरे तो रुको तो सरू, ये कौन यूज करता है? यूज करता है, देखो ओएसपीएफ यूज करता है, ये कौन यूज करता है? आरआईपी है ना, मतलब वेक्ट। अच्छा, OSPF is use intra domain routing, बिल्कुल सही बात, ये भी सही है और ये भी सही है। क्या पूछा है? अरे रुको तो, ये क्या पूछा है? इनकरेक्ट पूछा है। तो ओएसपीएफ है वो आपके किसके, वो आपके किसको यूज करता है, किसको यूज करता है? इंट्रा डोमेन, बिल्कुल सही बात है, दोनों ऑप्शन सही है, तो कोई नहीं, दोनों भर देते, दोनों ही सही थे, सही है, दोनों सही है, फर्स्ट भी सही है, ये भी सही है। इसका मतलब ये दोनों क्या है, ये दोनों इनकरेक्ट है, है ना, यहाँ पे दोनों ही इनकरेक्ट है। ओएसपीएफ है वो किसको इंप्लीमेंट करता है? डिजक्स्ट्रा को, ये कह रहा है बेलमैन फोर्ड को, इसका मतलब गलत है। ओएसपीएफ है वो इंटर डोमेन नहीं है, कौन सा है? इंट्रा डोमेन, इसका मतलब आपका रॉन्ग कौन सा है? ए और सी बोथ are wrong, ए और सी बोथ are wrong, ठीक है, रॉन्ग दोनों आपके ना, तो इसके ऑप्शन ऐसे लिख लो, only A, only C, on both A C, both A A B. इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्या हो गया? देखो ओएसपीएफ होता है वो आपकी जब अपनी वो बनाता है ना शॉर्टेस्ट पाथ बनाता है, तो हिरार्किकल फॉर्मेट बनाता है। इसका मतलब होता है ओपन, ओपन शॉर्टेस्ट पाथ बनाता है, तो वो ओपन ट्री बनाता है और उसमें हिरार्किकल फॉर्मेट कंसेप्ट को यूज करता है वो। आगे चलूं, suppose that everyone, everyone in a group of N people, ये कह रहे हैं कि आपके टोटल एन पीपल है, एन पर्सन है, want to communicate secret, secretly with N minus one other. ये कह रहे हैं कि एन, एन पीपल है वो आपके एन माइनस वन अदर। इसका मतलब है कि सपोज करो एक कमरा है, एक कमरे मान के चलो कि एन लोग हैं और वो बाकी जितने, जैसे मैं हूँ और मेरे को छोड़ के आप सभी स्टूडेंट को मुझे आपसे कोई सीक्रेट बात करनी है, ठीक है, तो उसी इस कंसेप्ट कैसे समझो। देखो वो कह रहा है using symmetric key cryptography system the communication between any two person should not be, should not be declarable by the other in the group. The number of key required in the system as the whole to satisfy the confidentiality. इसका मतलब है कि आप समझो, देखो, देखो मैं यहाँ पे सपोज करो मैं हूँ और आप सब हो, ठीक है, मैं आप सबसे कुछ सीक्रेट बात करना चाहता हूँ और वो जो बात है वो सिर्फ मेरे को पता होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए, उधर ना मैं सबसे सीक्रेट बात करूंगा और सबकी सीक्रेट बात तो मेरे और आप लोगों के बीच होनी चाहिए। तो उस टाइम पे मुझे मिनिमम कितनी मिनिमम कितनी की की रिक्वायरमेंट होगी ये सबकी सीक्रेट, जो सबकी जो सीक्रेट बात है वो सबकी कॉन्फिडेंस रहे, मतलब कोई एक दूसरे को नहीं बता पाए। तो क्या होगा, सेम सेम कहानी, एक दो तीन, अगर ये एक पर्सन है, ये बाकी तीन से सीक्रेट बात करना चाहते हैं, इसका मतलब इन तीनों के बीच की अलग की। अगर ये है, ये बाकी सबसे सीक्रेट बात करना चाहते हैं, देखो इनके बीच तो सीक्रेट है ही, इसके बीच, इसके बीच ये करना चाहते हैं तो इसके बीच है, इसके बीच है, इसके बीच बच गया, सारा बन गया। N into N minus one divide by क्या, राइट आंसर क्या होगा, N into N minus one divide by क्या, डन। आगे चलो, देखो लास्ट क्वेश्चन देख लो। यहाँ पे कह रहा है consider the, consider two host, two host P and Q, two host P and Q connected, connected through a router R. The maximum unit, maximum transfer unit MTU value of link between P and R is one five. देखो ये कह रहा है एक तो P है और एक क्या है, R है, ठीक है, P एंड R है, उनके बीच कितना है, पंद्रह सौ है, and bit, between P, between R and Q is आठ सौ बीस byte. A TCP segment of size one four double zero byte was transferred from P to Q through R. इसका मतलब यहाँ पे Q है, P से Q के बीच भेजा गया है, R को बीच में ले लिया, अच्छा through R with IP IP identification value, इसका मतलब आईडी वैल्यू कह रहा है, आईडी वैल्यू ठीक है। Assume that the IP header size is twenty byte, further the packet is allowed to fragmented, fragmented, अच्छा don't fragmented, don't fragment flag is in the IP header is not set by P। इसका मतलब है कि डीएफ की, डीएफ जो है ना, ये P है ना, इसने गलती से डीएफ सेट करके नहीं भेजा, ये डीएफ को सेट करना भूल गया। अच्छा उसके बाद कह रहे हैं कि which of the following statement is are correct, कौन से स्टेटमेंट सही है। देखो यहाँ पे कह रहे हैं कि P और R के बीच में, P और R के बीच में जो मैक्सिमम ट्रांसफर यूनिट है, P और R के बीच में जो मैक्सिमम ट्रांसफर यूनिट है पंद्रह सौ है। ठीक, अच्छा उसके बाद कह रहे हैं और R और Q के बीच में कितने हैं, R और Q के बीच आठ सौ बीस है। अच्छा उसके बाद देखो ये कह रहे हैं P और R के बीच पंद्रह सौ है और R और Q के बीच कितने हैं, आठ सौ बीस है। टीसीपी सेगमेंट ऑफ साइज, एक साइज चौदह सौ बाइट का एक सेगमेंट है, trans, transfer from P to Q through R, P to Q मतलब यहाँ से यहाँ तक जाएगा आर के through, with, with IP identification value, इसका मतलब आईडी, आईडी कुछ वैल्यू है, ठीक है। Assume that the IP header size is 20 byte, 20 byte IP header हो जाएगा। Further the packet is allowed to fragment, जो पैकेट है उसको यहाँ पे फ्रेगमेंट किया जाएगा, फ्रेगमेंट करके भेजा जाएगा। डोंट, देखो, do not fragment, do not fragment flag in IP header is not set by P, इसका मतलब पी है ना वो डीएफ की वैल्यू सेट करना भूल गया। Which of the following statement is are correct, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। अब देखो ना, डीएफ की वैल्यू यहाँ से सेट नहीं है, अब यहाँ से सेट नहीं है तो इसका मतलब है कि जब हम पैकेट को आगे भेज रहे हैं, अगर बाई चांस मान के चलो डीएफ की वैल्यू सेट नहीं है तो हमें यही पता नहीं लगेगा कि आपका ये फ्रेगमेंट है या पैकेट है, पहली बात तो, ठीक है। अब देखो, if the second fragment is lost, दूसरा फ्रेगमेंट, भाई यहाँ पे आपके दो फ्रेगमेंट बन गए, यहाँ के एक रहेगा। Second fragment is lost, R will, R will re-, resend the fragment with the ID, with the IP identification value this. यार अब सेकंड फ्रेगमेंट अगर लॉस्ट हो जाएगा तो आर कैसे सेकंड को भेज पाएगा? आर को तो यही नहीं पता है फ्रेगमेंट है या पैकेट है, ये तो गलत बात है। आर कैसे डिसाइड करेगा? भाई सीधी सी बात है, मैं कहना चाह रहा हूँ वो समझे। आईडी है ना, पी के द्वारा डीएफ की वैल्यू सेट नहीं है, अब डीएफ की वैल्यू सेट नहीं है तो हमें यही नहीं पता फ्रेगमेंट है या क्या है, पैकेट है। तो आर अगर यहाँ पे कुछ भेज रहे हैं और उसका कोई पैकेट को ड्रॉप होगा तो आर कैसे, कैसे डिसाइड कर पाएगा कि मुझे एक ही फ्रेगमेंट वापस भेजना है? नहीं, डिसाइड नहीं कर ही नहीं पाएगा। If the second, if the second frame is lost, अगर सेकंड फ्रेम लॉस्ट हो जाती है, P, P is required to resend the whole TCP segment, बिल्कुल सही बात है। अगर कोई भी एक फ्रेगमेंट, कोई भी एक फ्रेम लॉस्ट हो गई तो पी सारी की सारी दोबारा से भेजे, ये बा-, बात सही है, पी सारी की सारी दोबारा से भेजे, आर डिसाइड नहीं कर सकता। हाँ, पी सारी की सारी दोबारा से भेजे, इस केस में आपका कोई दिक्कत नहीं आएगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे डीएफ की जो वैल्यू है वो डीएफ की वैल्यू आपके पी ने सेट नहीं की, तो हम यहाँ पे डिसाइड नहीं कर पा रहे कि आपका जो पैकेट जा रहा है वो पैकेट के रूप में जा रहा है या फ्लैग के रूप में, सॉरी फ्रेगमेंट के रूप में जा रहा है। तो अगर बाई चांस मान के चलो कोई भी यहाँ पे फ्रेगमेंट लॉस्ट हो जाता है तो यहाँ पे आर के द्वारा डिसाइड नहीं किया जाएगा। अगर कोई भी यहाँ पे आपका एक फ्रेगमेंट लॉस्ट हो जाता है तो आर डिसाइड नहीं कर पाएगा कि मुझे किसको रीसेंड करना है। हाँ, पी क्या करेगा, सारे को अगर वापस रीसेंड कर देगा तो हम सक्सेसफुली पहुँचा देंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन ऐसा था जिसमें आपके दिमाग के सारे पुर्जे खुल रहे थे, लेकिन इजी क्वेश्चन था, ठीक है। देखो, two frag-, two fragment are uh, two fragment are created at R and the IP datagram size carry the second fragment is इतना बाइट, ठीक है। तो ये कह रहे हैं two fragment are created by R, हाँ सही बात है, टू फ्रेगमेंट, दो फ्रेगमेंट आपके आर के द्वारा क्रिएट हो रहे हैं, सही बात है बिल्कुल। और IP datagram size second fragment is 620, भाई पहला फ्रेगमेंट कितने का बनेगा, यहाँ से कितना है आठ सौ बीस है, इसका मतलब आठ सौ और छः सौ, सही बात है, ये भी सही है, हाँ सही है, दोनों सही है, ये भी सही है। हाँ मैंने दो तीन ऑप्शन, हाँ दो तीन थे मेरे पास, दो तीन क्वेश्चन ऐसे थे जिसमें दो ऑप्शन सही आ रहे थे, ये भी सही है, है ना, इसमें ये भी ये भी इसका ऑप्शन सही है। डी और देख लो, TCP TCP destination port can be determined by the analyse only the second fragment, ना ऐसा कुछ नहीं। तो यहाँ पे दोनों ही ऑप्शन आपके क्या है, दोनों ऑप्शन आपके सही है, ठीक है। मैंने क्या किया था, एक दो क्वेश्चन ऐसे सेट किए जिसमें एक से ज़्यादा ऑप्शन मैंने सही सेट करके और नीचे उनके ऑप्शन लिखने वाला था, लेकिन वो टाइपिंग टाइपिस्ट ने क्या किया कि वो उसमें अलग से मैंने भेजे थे उसके पास, व्हाट्सएप करने किए थे अलग से, उसने टाइप नहीं किए। कोई नहीं, एक से ज़्यादा आपके यहाँ पे सही है तो ठीक है, दोनों स्टेटमेंट सही है, ठीक है भाई, जो फैक्ट है वो फैक्ट है। छोटा सा ब्रेक के बाद अगला जो पोर्शन है उसको भी हम सोल्व करेंगे, इसका मतलब नॉन टेक जो पोर्शन है उसको सोल्व करेंगे, टेक्निकल को सोल्व करेंगे। तो मेरे हिसाब से शायद यहाँ पे चालीस क्वेश्चन ने आपके सारे दिमाग के पुर्जे खोल दिए होंगे, और जो भी आपके कंसेप्ट जो अंधेरे में थे या फिर आप खुद अंधेरे में थे तो आपको अंधेरे से बाहर निकालना होगा इन चालीस क्वेश्चनों में। और अगर आपके पचपन से साठ परसेंट नंबर अगर आपके नहीं बन पा रहे तो आपको अपने ऊपर काम करना चाहिए, और पचपन से साठ परसेंट नंबर इस पेपर के लिए यहाँ पे ज़रूरी थे, ठीक है। तो अगर नहीं बन पा रहे तो अपने ऊपर काम करो, ठीक है। तो छोटा सा ब्रेक ले लो, इसका मतलब मुश्किल से दस से पाँच मिनट का ब्रेक ले लो, वापस स्टार्ट करते हैं। थैंक यू, मिलते हैं ना छोटे से ब्रेक के बाद।